के कुछ कॉन्सेप्ट और जाएंगे सेकंड चैप्टर पर। यस, सो फर्स्ट चैप्टर हम लोग टोटलिटी में आज कंप्लीट करने वाले हैं। क्या आप लोग रेडी हो? फटाफट फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, are we live? Are we live my dear friends? Yes, I think we are live. फटाफट फटाफट जुड़ जाइए मेरे साथ साथ। Yes, a very very good morning, good morning everyone. और देखिए, हर दिन एक उम्मीद के साथ जीना होता है। आपका मई 24 एग्जामिनेशन आपके लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहा है। आप में से काफी लोगों ने ग्रुप 1 दे दिया रहेगा और ग्रुप 2 के अंदर आपका fm sm और ऑडिट, ये दो पेपर आपकी चिंता अगर रहेगी तो नथिंग टू वरी। उस fm sm में से एफएम का जिम्मेदारी पूरा मेरा है और बाकी बचा हुआ आपको करना है अच्छे से। यस, और इसीलिए बोलते हैं कि बॉस आपके ड्रीम्स जो है वो भी बड़े होने चाहिए, ठीक है। और इसीलिए पूरा का पूरा रेगुलर बैच का ही मटेरियल आपको सॉल्व कराया जाएगा इस, इस बैच के अंदर, एग्जाम ओरिएंटेड बैच के अंदर रेगुलर बैच का पूरा मटेरियल सॉल्व करवाया जाएगा आपको। डोंट वरी एट ऑल, बस जुड़े रहिए और साथ में मेहनत करने की पूरी तैयारी कीजिए मेरे साथ। यस माय डियर फ्रेंड्स, तो कल हमारा पहला दिन था और कल हमने ये सभी कॉन्सेप्ट्स को कवर किया था। एक बार फटाफट फटाफट रिवाइज करके आगे बढ़ते हैं। तो <clears throat> एवरीवन, सबसे पहले discounting, time value of money में डिस्काउंटिंग टेक्निक होती है। डिस्काउंटिंग में तीन तरीके के कैश फ्लोज होते हैं। कितने? तीन। पहला होता है आपका सिंगल कैश फ्लो, दूसरा होता है आपका मल्टीपल और तीसरा होता है आपका एन्युटी कैश फ्लो। तो सिंगल कैश फ्लो में हमने फॉर्मूला देखा था, present value is equal to future value into present value factor R comma N. याद है आपको? यस, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, सब लोग जुड़े, साथ में जुड़ जाइए। और अगर नोटिफिकेशन नहीं दिया रहेगा यूट्यूब ने अब तक तो प्लीज शेयर कीजिए ये वीडियो सबके साथ। Like the video guys, that's your attendance for your lecture. तो आपके लेक्चर का अटेंडेंस है आपका वीडियो का like. So don't forget to like the video. Come on guys, everyone.
चलिए आगे बढ़ते हैं। और फ्यूचर में सिंगल कैश फ्लो का मीनिंग क्या होता है मैं आपको वो भी समझा देता हूं। फ्यूचर में जब सिंगल कैश फ्लो हम बोलते हैं तो इसका मीनिंग क्या होता है मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है। बट बिफोर दैट <clears throat> एक बार जस्ट ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है? Yes, I think it is very very clear. चलिए जुड़ जाते हैं। <clears throat> So friends, welcome back to our lecture number 2, और यहां पर हम लोग लेक्चर नंबर 1 का रिवीजन करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो लेक्चर नंबर 1 में हमने देखा डिस्काउंटिंग टेक्निक में single cash flow, multiple cash flow, annuity cash flow. जब हम बोलते हैं सिंगल कैश फ्लो, इसका मतलब फ्यूचर में एक बार कैश फ्लो है जिसका तुम आज का प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो। फ्यूचर में एक बार कैश फ्लो है जिसका तुम आज का वैल्यू निकाल रहे हो, इसे बोलते हैं सिंगल कैश फ्लो। और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने का तरीका क्या रहेगा? Present value is equal to future value into present value factor R comma N. और वो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कैसे निकलता है दोस्तों, वो भी आपको मैं बता दूं। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर निकलता है 1 divided by 1 point, let us say 12% rate है तो 1.12 is equal to is equal to is equal to is equal to, अगर चार बार करोगे तो फोर्थ ईयर का फैक्टर निकलता है। कल हमने फोर्थ ईयर का ही एग्जांपल लिया था। चलो आज अगर मैं बात करूं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% है और नंबर ऑफ ईयर्स 10 ईयर्स है, तो आपका आंसर कैसे निकलेगा? 1 divided by 1.09 is equal to is equal to 10 bar press करने के बाद। Yes, that will be your present value factor my dear friends. और उससे हमारा पीवीएफ निकला, और पीवीएफ को हम अगर फ्यूचर वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें प्रेजेंट वैल्यू मिलता है। That is single cash flow का लॉजिक जो हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में। उसके बाद आता है multiple cash flow. Guys, multiple cash flow में हम वही कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं। हम लोग फ्यूचर के वैल्यूज को रेस्पेक्टिव ईयर के प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर कर प्रेजेंट वैल्यू पे ला रहे हैं और फिर वो प्रेजेंट वैल्यू का टोटल ले रहे हैं। कल मैंने आपको इसका इंटरप्रिटेशन भी बताया था। 7298 का इंटरप्रिटेशन क्या है? If you today invest 7298 at the rate of 15%, then first year end you will get 2000, second year end you will get 3000, third year end you will get 5000. तो अगर आपको फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में ये कैश फ्लोज अगर चाहिए तो आज के डेट में आपको इन्वेस्ट करना पड़ता है 7298 रुपीज। यस, तो ये होते हैं दोस्तों आपके मल्टीपल कैश फ्लो का लॉजिक। मल्टीपल कैश फ्लो इस तरीके से चलता है। उसके बाद एन्युटी कैश फ्लो देख लेते हैं एक बार। तो एन्युटी कैश फ्लो में दो तरीके के कैश फ्लो है, एक है फाइनाइट और दूसरा है इनफाइनाइट। जब हम एन्युटी बोलते हैं इसका मतलब every year the amount is same, and if every year the amount is same it is called as annuity. तो उस केस में आपका प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलेगा? आपको पीवीएएफ निकालना होगा, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर निकालना होगा। And how do you calculate present value annuity factor?
कैसे निकालते हो आप प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर? आप निकालते हो present value annuity factor by using M plus M plus M plus और बाद में लास्ट में एमआरसी। या तो अगर आपके कैल्सी पर जीटी फंक्शन रहेगा तो बस is equal to is equal to press कीजिए और लास्ट में जीटी दबा दीजिए, आपको मिल जाएगा आपका प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। एक बार प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर आ गया तो उसको मल्टीप्लाई कीजिएगा एन्युटी अमाउंट से और आपको मिल जाएगा प्रेजेंट वैल्यू। आपको मिल जाएगा प्रेजेंट वैल्यू। कैसे मिलेगा मगर? आपको पीवीएफ फैक्टर को एन्युटी से मल्टीप्लाई करना होगा तो आपको प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। वेरी गुड। तो ऐसे केस में आप present value of finite annuity कैसे निकालोगे? एन्युटी इंटू पीवीएफ से निकालोगे। फिर उसके बाद क्या बोल रही राधिका, सर फाइनेंशियल लेवरेज आज स्टार्ट हो जाएगा क्या सर? यस यस स्टार्ट हो जाएगा। I know राधिका, तुम रेगुलर बैच स्टूडेंट हो, आई रिमेंबर यू। ठीक है, तो चलिए वहां पर भी कमेंट सेक्शन में आपका नाम आता है ना, तो आई रिमेंबर योर नेम। तो यहां पर आपके पास इनफाइनाइट एन्युटी भी है। इनफाइनाइट एन्युटी का प्रेजेंट वैल्यू दो तरीके से निकल सकता है, एक तो विदाउट ग्रोथ या तो विद ग्रोथ। अगर विदाउट ग्रोथ रहेगा तो कल हमने देखा ए बाय आर, और अगर विद ग्रोथ रहेगा तो हमने कल देखा A by R minus G. ये लॉजिक से आपका विद ग्रोथ का फॉर्मूला निकलता है। तो ये सभी फॉर्मूले हमने कल देखे, मैंने आपको बताया था कि ये फॉर्मूला आपको फॉर्मूले बुक में अपडेट करने हैं। एक फॉर्मूला बुक बहुत ही छोटी सी बुक रहेगी जिसमें आप सभी फॉर्मूले लिखोगे, ये भी हमने कल डिस्कस किया था। ओके, चलिए, तो कल के सेशन में हमने दो क्वेश्चन सॉल्व किए थे, question number one and question number two. आज के सेशन में हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो गाइज जब हम बोलते हैं क्वेश्चन नंबर टू हमने सॉल्व किया था तो हमने present value of annuity formula use किया था। इस क्वेश्चन के लिए हमने present value is equal to annuity into PVAF use किया था। और जब हम क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर रहे थे तो वो इनफाइनाइट एन्युटी था जिसका विदाउट ग्रोथ का formula A by R use किया फर्स्ट पार्ट के लिए, और सेकंड पार्ट के लिए हमने विद ग्रोथ वाला फॉर्मूला यूज किया A by R minus G का। और दोनों से आंसर्स निकालिए। Question number one done, question number two also done. अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। अब आप आ जाओगे क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाओ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ आ जाओ गाइस। क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर फाइव? फटाफट फटाफट question number five everyone. Finance company makes an offer to deposit a sum of rupees 1100 and then receive a return of 80 rupees per annum perpetually. Per annum perpetually मतलब infinitely. आज कितना पैसा भरना होगा? डिपॉजिट करो ग्यारह सौ रुपए, one thousand one hundred rupees. Should this offer be accepted if the rate of interest is eight percent बोला इन लोगों ने, मतलब आपका जो आर है वो कितना है? एट परसेंट है। तो ये ऑफर हमने एक्सेप्ट करना चाहिए क्या? तो फ्रेंड्स इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अभी हमें देखना है कि एवरी ईयर 80 80 मिल रहा है तो उसका आज का वैल्यू कितना होगा। एवरी ईयर 80 80 80 80 मिलेगा तो उसका आज का वैल्यू कितना होगा, परपेचुअली 80 मिलेगा तो फिर उसका आज का वैल्यू होगा PV is equal to A by R. Yes, PV is equal to A by R के लॉजिक से हम लोग ये फॉर्मूला निका-, ये आंसर निकालेंगे। ठीक है, तो सब लोग जुड़ जाइए मेरे साथ और यहां पर सॉल्व कीजिए। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 1 कल डन किया था, 2 भी कल डन किया था अपन ने। अब हम सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 5, सेम पेज नंबर 12 पर। यस, क्वेश्चन नंबर 5 पेज नंबर 12 पर। यहां पर भी फर्स्ट पार्ट है, PV is equal to A by R का फॉर्मूला यूज हो रहा है आपका, क्योंकि इन्फानाइटली आपको 80 80 80 रुपीज मिल रहे हैं, उसकी तुम्हें आज की वैल्यू चाहिए। यस, इसीलिए यहां पर आपका जो एन्युटी अमाउंट है वो 80 आएगा, divided by rate of interest इन्होंने 8% बोला तो उसका आज का वैल्यू 1000 आएगा विदाउट कैल्सी। चेक कर लो एक बार कैल्सी के साथ भाई, एग्जाम में तो रिस्क नहीं ले सकते। 80 डिवाइडेड बाय 8% करो, 1000 आता है। इसका मतलब उस इन्वेस्टमेंट का वर्थ ना बच्चों 1000 है, और फाइनेंस कंपनी आपको बोल रही है 1100 इन्वेस्ट करो। उस इन्वेस्टमेंट का वर्थ जिसको बोलते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू, क्या बोलते हैं इस वैल्यू को? इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब रियल वर्थ। उसका रियल वर्थ है 1000, जबकि फाइनेंस कंपनी आपसे मांग रहा है 1100। What do you think, will you invest 1100? आपको इन्वेस्टमेंट 1000 करना चाहिए है, बट आपको वो फाइनेंस कंपनी मांग रही है 1100। Will you invest 1100? Obviously not. हम बोलेंगे since the intrinsic value into bracket actual worth, intrinsic value is nothing but actual worth, actual worth of investment, actual worth of investment is rupees 1000, whereas finance company is demanding, is demanding rupees 1100. The investment proposal, the investment proposal Should not be accepted. The investment proposal should not be accepted since the intrinsic value, that is actual worth of investment, is 1000, whereas finance company is demanding 1100, the investment proposal should not be accepted. इस इन्वेस्टमेंट प्रपोजल को एक्सेप्ट मत कीजिए। ठीक है सर, डन। हमने क्या कर दिया, 80 80 80 का प्रेजेंट वैल्यू निकाला। सर ऐसे भी हो सकता है ना सर, उन्होंने हमको 1100 मांगे, यस सर, और उस पर 8% एवरी ईयर मिलना चाहिए, तो कैसे लीजिएगा 1100 उस पर 8%, ये तो 88 रुपीज आ रहा है एवरी ईयर, ये तो 88 रुपीज आ रहा है एवरी ईयर, जबकि फाइनेंस कंपनी हमको मा-, हमको दे रहा है 80 रुपीज, मिलना चाहिए 88 रुपीज बट दिया जा रहा है 80 रुपीज। ऑब्वियसली वर्थ नहीं है क्योंकि रिटर्न्स कम मिल रहे हैं। सर क्या ऐसा सॉल्यूशन लिखा जा सकता है? 100% यस माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा भी सॉल्यूशन लिखा जा सकता है, नथिंग टू वरी। तो आपका सॉल्यूशन जो होगा वो आपके स्टाइल से लिया जा सकता है, nothing to worry at all. Okay, so investment proposal first case में तो रिजेक्ट हो गया। Will your decision change if the rate of interest is 5%? अब ये सेकंड पार्ट में बोल रहे हैं कि आर को बदल दो, 5% रख दो और फिर बताओ कि आपका फैसला बदलेगा क्या। चलो देखते हैं, आर को चेंज करके देख लेते हैं, 5% रख को दे-, रख के देख लेते हैं। तो यहां पर हम लोग ऑब्वियसली सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहे हैं इसका, तो फर्स्ट पार्ट का ही हमको सहारा लेना होगा, तो हम सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहे हैं, पार्ट सेकंड। यहां पर का आर जो है ये 5% है गाइस, और अगर ये 5% है तो 80 divided by 5% comes to 1600। All of you, आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर 5% है तो आपका आंसर आ रहा है 1600। तो हम बोलेंगे since the intrinsic value that is the actual worth of investment is 1600, whereas finance company is demanding rupees 1100, the investment proposal should be accepted. Sir क्यों एक्सेप्ट कर रहे हो सर, समझा नहीं सर। एक्सेप्ट इसलिए कर रहे हैं बेटा क्योंकि मांग रहे आपको 1100, जबकि उसका वर्थ है 1600। ऊपर आपका वर्थ आया था 1000, मांग रहे थे 1100, महंगे में मिल रहा है मत खरीदो। यहां पर इसका वर्थ आ गया 1600, जबकि मांग रहे वो आपको 1100, सस्ता मिल रहा है, इन्वेस्टमेंट कर लो, खरीद लो। बहुत सिंपल लॉजिक है गाइस, बहुत सिंपल लॉजिक है। यस, तो जब आर बदल गया तो हमारा फैसला भी बदल गया, बट ऐसा होना हर बार जरूरी नहीं है, आपको सॉल्व करके देखना होता है। सर दूसरे मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे सर, इसी क्वेश्चन को आप जो बोले थे उसको दूसरे मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे? तो फर्स्ट केस में I will say मुझे 1100 इन्वेस्ट करने बोल रहे हैं, उस पर मुझे 8% के हिसाब से 88 मिलना चाहिए था, जबकि दिया जा रहा है 80, एक्सेप्ट मत करो। यस, 88 मिलना चाहिए था जबकि दिया जा रहा है 80, एक्सेप्ट मत करो। और दूसरे केस में हम बोलेंगे 1100 पर 5% के अनुसार मुझे मिलना चाहिए था 55, बट दिया जा रहा है 80, तो ज्यादा दिया जा रहा है, एक्सेप्ट कर लो। यस, तो यहां पर कम दिया जा रहा था, कम मिलना चाहिए था, रादर कम मिलना चाहिए था, हमें इसके मुकाबले कितना मिल रहा है, 80 मिल रहा है। ऑब्वियसली 80 तो वर्थ है, अच्छा रिटर्न मिल रहा है, एक्सेप्ट कर लो। ऐसा भी सॉल्व कर सकते हैं आप। यहां पर मिलना चाहिए था 88, मिल रहा है 80, 80 क्या रिटर्न है यार, 88 मिलना चाहिए था, 80 तो मिलना ही नहीं चाहिए था, मत एक्सेप्ट करो। यस, तो इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो, वो तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो। अल्टीमेटली आपको जो कंफर्टेबल है वो सॉल्व करो। मुझे लगता है कि A by R will be more logical because time value of money का हम एक फॉर्मूला पुट अप करके आंसर निकालेंगे, that is the only reason. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये था आपका question number 5, time value of money का क्वेश्चन नंबर 5। आई होप ये सेकंड पार्ट भी आपने सॉल्व कर दिया है, ठीक है, मेरे साथ सेकंड पार्ट भी आपने सॉल्व कर दिया रहेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन डन है हमारा, सिक्स्थ क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 पे आते हैं। Assume that a deposit will be made at year 0 into an account. Okay, assume that a deposit is to be made at year 0 means present value. At year 0 मतलब अभी इन्वेस्टमेंट होगा, कितना होगा नहीं पता। Into an account that will earn 8% compounded annually. 8% compounded annually का मतलब होता है साल में 8% एक बार इंटरेस्ट मिलेगा। सेमी एनुअली होता तो दो बार इंटरेस्ट मिलता, क्वार्टरली होता तो चार बार इंटरेस्ट मिलता, बट इन्होंने बोला है एनुअली मतलब एक ही बार इंटरेस्ट मिलेगा 8% से। It is desired to withdraw 5000 3 years from now and 7000 6 years from now. आपको दो बार विड्रॉ करना है, एक बार 5000, दूसरी बार 7000। 5000 जो है वो 3 साल बाद विड्रॉ होगा और 7000 जो है वो 6 ईयर बाद विड्रॉ होगा। तो ये लोग पूछ रहे हैं what is the size of year 0 deposit that will produce these future payments. तो आप बताइए, ये पूछ रहे हैं आपको कि आप बताइए कि उस खाते में आप कितना पैसा भरोगे अगर आपको फ्यूचर में ये अमाउंट चाहिए तो। तो गाइस फ्यूचर में अगर आपको ये अमाउंट चाहिए तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे? ऐसे केस में ऑब्वियसली हम लोग उस खाते में पैसा आज इन्वेस्ट करेंगे। What is the size of year 0 deposit means they are asking you present value is equal to how much. तो इसको अगर मैं समरी फॉर्म में लिखूं, क्वेश्चन नंबर 6, तो देखिए आपका समरी कैसे आएगा। Question number six, page number twelve, year zero मतलब present value is equal to question mark, first year, second year, third year, fourth year, fifth year, sixth year. तो थर्ड ईयर में फाइव थाउजेंड चाहिए आपको, यस सर। सिक्स्थ ईयर में सेवन थाउजेंड चाहिए आपको, यस सर। तो आज कितना इन्वेस्ट करना होगा? इसका मतलब फर्स्ट ईयर में क्या चाहिए? कुछ नहीं। सेकंड ईयर में क्या चाहिए? कुछ भी नहीं। थर्ड ईयर में यस फाइव थाउजेंड, फोर्थ ईयर में कुछ नहीं, फिफ्थ ईयर में भी कुछ नहीं, और सिक्स्थ ईयर में चाहिए आपको सेवन थाउजेंड। तो आपको बस ये दो अमाउंट्स जो है फ्यूचर में थर्ड ईयर और सिक्स्थ ईयर को मिल रहे हैं, उसको पाने के लिए आज कितना इन्वेस्ट करना है, ये क्वेश्चन इस बारे में, ये क्वेश्चन इस बारे में है कि आज कितना इन्वेस्ट करना होगा। तो गाइस कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? Single cash flow, multiple cash flow या एन्युटी कैश फ्लो? भाई सेम अमाउंट तो दिख नहीं रहा है, एन्युटी तो हो नहीं सकता, यस सर। सिंगल अमाउंट तो है नहीं, दो अमाउंट है, यस सर। इसका मतलब बचा एक ही टाइप, वो है मल्टीपल कैश फ्लो। तो मल्टीपल कैश फ्लो से इसको सॉल्व करेंगे गाइस। मल्टीपल कैश फ्लो से इसका आंसर कैसे आएगा? Calculation of present value, year, cash flow, discounting factor at the rate and DCF मतलब डिस्काउंटेड कैश फ्लो। डीसीएफ का मतलब होता है डिस्काउंटेड कैश फ्लो। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है दोस्तों आपको इस क्वेश्चन में? आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है? एट परसेंट दिया है। देख लो आप, एट परसेंट दिया है। ओके, तो फाइव थाउजेंड एंड सेवन थाउजेंड दो ही बार, दो ही अमाउंट चाहिए थर्ड ईयर और सिक्स्थ ईयर में, डन। तो फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दे रखा है? एट परसेंट कंपाउंडेड एनुअली बोला है। सर वो जो था ना कंपाउंडेड एनुअली, उससे हमको लगा सर कंपाउंडिंग करना है। वाह बेटा, अगर सिर्फ यही वर्ड पकड़ के तुम कंपाउंडिंग डिसाइड कर लोगे तो हो गया टाइम वैल्यू ऑफ मनी का दे दनादन, है ना। ऐसा नहीं सोचा जाता है दोस्तों। Just because they are mentioning you compounded annually, इसका मतलब ये नहीं होता। आपको वो पूछ रहे हैं how much we need to deposit today, what is the size of year zero deposit, मतलब वो प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहे हैं आपको। अरे कमाल कर रहे हो पांडे जी, प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहे हो और आप सोच रहे हो sir compounding, sir just because that word is given compounded annually. Compounded annually मतलब जीरो ईयर में जो डिपॉजिट हो रहा है उस पर कंपाउंडेड साल में एक बार तुम्हें इंटरेस्ट मिल रहा है। Yes, that is meaning of it. तो यहां पर ईयर थ्री और ईयर सिक्स ऐसे लिखा जाएगा। फर्स्ट ईयर सर नहीं लिखेंगे, क्यों नहीं लिखेंगे सर? फर्स्ट ईयर में कुछ मिल ही नहीं रहा है, सेकेंड ईयर में भी नहीं मिल रहा है, फोर्थ ईयर में भी नहीं है और फिफ्थ ईयर में भी नहीं है। तो ऑब्वियसली वो ईयर्स लिखना ही नहीं है आपको, आपको बस थर्ड और सिक्स्थ ईयर लिखना है, थर्ड और सिक्स्थ ईयर लिखना है। और कैश फ्लो आपका थर्ड ईयर का है फाइव थाउजेंड, आपका सिक्स्थ ईयर का कैश फ्लो है सेवन थाउजेंड।
यस, और डिस्काउंटिंग आप कितने पे कर रहे हो? 8% पे कर रहे हो। सर वो डीएफ क्या है sir? Discounting factor. Sir DCF का लॉन्ग फॉर्म क्या था sir? Discounted cash flow means present value. Okay sir, exam में ऐसा लिखा तो चलेगा? Definitely yes, definitely yes. Okay, now take कैलसी, 1 डिवाइडेड बाय 1.08 करो, is equal to press first year लिखना नहीं है, is equal to press second year लिखना नहीं है, is equal to press third year, ये लिखो फैक्टर, ये थर्ड ईयर का फैक्टर है 0.794, तीन डेसिमल फैक्टर ले रहा हूं मैं, 0.794, ठीक है। और 1 डिवाइडेड बाय 1.08 किया था आपने, 1 2 3 किया था, उसके बाद 4 नहीं लिखना है, फिफ्थ नहीं लिखना है, सिक्स्थ ये लिखना है, बिकॉज सिक्स्थ ईयर का फैक्टर चाहिए अपने को। तो सिक्स्थ ईयर का आपका फैक्टर है 0.630, 630। तो ये आपके फैक्टर्स आ गए। अब इन फैक्टर्स के बाद आपको करना क्या है, इन फ्यूचर कैश फ्लो को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर कर प्रेजेंट वैल्यू पे लाना होगा। तो चलिए सर 5000 को मल्टीप्लाई कीजिए 0.794 के साथ, यस आंसर आता है 3970, मेमोरी प्लस। एंड 7000 को मल्टीप्लाई कीजिए 0.63 के साथ, 4410, मेमोरी प्लस कर दीजिएगा, मेमोरी रिकॉल कीजिए, आपका आंसर आता है 8380। ऑल ऑफ यू, आपका आंसर आता है 8380, बिल्कुल सही जवाब। तो भाई फ्यूचर में जो मिल रहा था उसकी आज की वैल्यू ये आ गई 8% से। इसका मतलब अगर तुम्हें फ्यूचर ईयर्स में वो चाहिए कैश फ्लोज तो तुम्हें आज खाते में डिपॉजिट करने पड़ेंगे 8380। If I today invest 8380, third year end I will withdraw 5000, sixth year end I will withdraw 7000। उसके बाद खाते का balance will become zero, account balance will become zero. Yes my dear friends, sir ये सच में होता है क्या सर? अरे आप वेरीफाई करके देख लो। 8380 के बाद प्लस 8% करो, कुछ मत विड्रॉ करो, फर्स्ट ईयर खत्म हो गया। प्लस 8% करो, सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट मिला, कुछ विड्रॉ मत करो क्योंकि सेकेंड ईयर खत्म हो गया। प्लस 8% करो, थर्ड ईयर का इंटरेस्ट मिला, अब विड्रॉ करो 5000, तो माइनस कर दो 5000 इज इक्वल टू करोगे तो ट्रिपल फाइव सिक्स आंसर आया, थर्ड ईयर एंड खत्म। फोर्थ ईयर का इंटरेस्ट 8% मिला, कुछ विड्रॉ मत करो। फिफ्थ ईयर का इंटरेस्ट 8% मिला, कुछ विड्रॉ मत करो। सिक्स्थ ईयर का इंटरेस्ट 8% मिला और माइनस किया 7000, तो आपके कैलसी पर आंसर point five five, zero point five five मतलब ही जीरो बन गया।
राउंड ऑफ डिफरेंस की वजह से दोस्तों कभी-कभी डिफरेंस आ सकता है, जैसे कि ये पॉइंट फाइव फाइव आ रहा है, बस इतना सा डिफरेंस इज नथिंग। ओके, तो we are proving what we are solving and I hope, I hope, I hope, I hope कि आप सबको ये सब कंसेप्ट एकदम अच्छे से समझ रहे हैं। Yes, so obviously if you need to have withdrawal of 5000 and 7000 in third year and sixth year respectively, today you need to invest 8380. Today you need to invest 8380. चलो बढ़िया है सर, ये भी समझ गया सर, सिक्स्थ क्वेश्चन भी समझ चुका है सर। नाउ क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं, क्या लिखा है? Assume that a rupees 20 lakh plant expansion is to be financed as follows. The firm makes a 15% down payment and borrows remainder at 9% rate of interest. Down payment क्या होता है सर? डाउन पेमेंट मतलब अपनी जेब से जो अपन एसेट के पैसे भरते हैं उसे बोलते हैं डाउन पेमेंट। तो आप क्या कर रहे हो, आप आपका डाउन पेमेंट कर रहे हो, मतलब वो एसेट के लिए आप आपके जेब से पैसा लगाकर भर रहे हो। कितना अमाउंट सर? 15% ऑफ 20 लैक्स मतलब 3 लाख। तो इसका मतलब 17 लैक्स का क्या किया सर? यहां क्लियरली लिखा है बोरोज द रिमाइंडर, मतलब 17 लाख बोरो कर लिया आज, कितने रेट से? 9% से। 17 लाख बोरो कर लिया आज, कितने रेट से? 9% से। यस, तो ये बोल रहे हैं loan is to be repaid in 8 equal annual installments beginning 4 years from now. 8 equal installments में लोन रीपे करना है दोस्तों। यस सर, 1 से 8 सर, 1 से 8 नहीं होगा। अरे सुनिए, 1 से 8 नहीं होगा दोस्तों। क्यों नहीं होगा sir? Beginning 4 years from now. हाँ सर, फोर्थ ईयर बिगिनिंग से चालू कर दो सर। अरे नहीं, बिगिनिंग मतलब स्टार्ट, 4 इयर्स फ्रॉम नाउ मतलब 4 साल खत्म होने के बाद स्टार्ट होगा वो। तो इसका मतलब सर फोर्थ ईयर के एंड में आपका पहला इंस्टॉलमेंट जा रहा है। यस, फोर्थ ईयर के एंड में मेरा पहला इंस्टॉलमेंट जा रहा है। बिगिनिंग ऑफ 4 इयर्स नहीं लिखा है, बिगिनिंग 4 इयर्स फ्रॉम नाउ। तो पहले 4 इयर्स फ्रॉम नाउ पे जाओ और उसके बाद फोर्थ ईयर एंड आ गया, अब बिगिन करो। तो पहला इंस्टॉलमेंट आपका फोर्थ ईयर एंड में गया, फिर फिफ्थ, फिर सिक्स्थ, फिर सेवेंथ, फिर एट्थ। रुको मत, 5 ही इंस्टॉलमेंट हुए, 8 इंस्टॉलमेंट भरना है। 9th ईयर, 10th ईयर, 11th ईयर, अब बने 8 इंस्टॉलमेंट। इसका मतलब आपका इंस्टॉलमेंट का जो पीरियड रहेगा वो 4 ईयर एंड से लेके 11 ईयर एंड तक चलेगा। 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11। तो इसका मतलब आपका जो पीरियड रहेगा वो फोर डैश इलेवन ईयर्स कहलाएगा। फोर डैश इलेवन ईयर्स क्यों कहलाएगा सर? बिकॉज आपका जो एन्युटी है वो फोर्थ ईयर एंड से शुरू है। आपका जो लोन का रीपेमेंट है आप फोर्थ ईयर एंड से शुरू कर रहे हो और 8 इंस्टॉलमेंट्स पे करने हैं, तो फोर्थ ईयर के बाद 8 इंस्टॉलमेंट मतलब 11वें साल तक इंस्टॉलमेंट भरने पड़ेंगे आपको। इन्होंने बोला आपको the loan is to be repaid in 8 equal annual installments beginning 4 years from now. इसकी वजह से ये बन गया फोर डैश इलेवन ईयर्स।
What is the size of the required annual loan loan payments? What is the size of required annual loan payments? मतलब ही आपको वो एन्युटी पूछ रहे, मतलब ही वो आपको पूछ रहे कि एन्युटी कितनी होगी। ठीक है, आज कितना बोरो किया है? 17 लाख बोरो किया है सर। क्यों? 20 लाख का प्लान था सर, 15% डाउन पेमेंट अपनी जेब से गया, मतलब बचा हुआ बोरो किया सर। आपने अंडरलाइन भी किया है sir, borrows the remainder, yes 17 lakh borrow किया, 17 लाख बोरो किया, प्रेजेंट वैल्यू बन गया। रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% है, वो आपका आर बन गया। नंबर ऑफ ईयर्स ये रहे आपके सामने 4-11, ये नंबर ऑफ ईयर्स बन गए और आपको ढूंढना है एन्युटी। अगर एन्युटी ढूंढना है तो फॉर्मूला होगा PV is equal to A into PVAF। Finite annuity है वो, नंबर ऑफ ईयर्स जो है वो फाइनाइट है गाइस, तो इसका मतलब आपको फॉर्मूला यूज करना होगा PV is equal to A into PVAF, ये फॉर्मूला यूज करना होगा आपको। तो चलिए सेवेंथ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए फाइनाइट एन्युटी का प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला यूज कर रहे हैं पीवीएएफ वाला। So this is your question number 7, page number 12। Present value into bracket today's borrowing is equal to 20 lakh minus 15%. What is 15%? Down payment. तो माइनस कर दिया डाउन पेमेंट, तो आज का वैल्यू जो आ गया बोरो किया हुआ वो है 17 लैक्स। आज का जो अमाउंट बोरो किया है उसका वैल्यू आ गया 17 लैक्स। डन सर, आज का जो अमाउंट बोरो किया उसका वैल्यू आ गया 17 लैक्स। अब हम फॉर्मूला यूज करेंगे PV is equal to annuity into PVAF R comma N, where PV is equal to present value मतलब 17 lakhs, R is equal to 9% जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लोन पे दिया है, और नंबर ऑफ इयर्स जो रहेंगे वो 8 मत लेना, 4-11 इयर्स लेना, और ब्रैकेट में लिख दो 8 इंस्टॉलमेंट्स। ब्रैकेट में लिखेंगे 8 इंस्टॉलमेंट्स गाइस, 4-11 इयर्स 8 इंस्टॉलमेंट्स। सर वो 8 इयर्स क्यों नहीं ले सकते सर? बिकॉज 1 से 8 ईयर का फैक्टर अलग आएगा और 4 से 11 इयर्स का फैक्टर अलग आएगा। मेरे दोस्तों 1 से 8 ईयर का फैक्टर अलग आएगा और 4 से 11 ईयर का फैक्टर अलग आएगा, इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, 8 इंस्टॉलमेंट्स जो है वो जो ईयर में जा रहे हैं उसी ईयर में ले रहा हूं। डन सर। तो अब ऐसे केस में आपका जीटी जो है, जीटी वाला लॉजिक वो जो पीवीएफ के वक्त आप यूज करते थे जीटी, वो फेल हो जाएगा। क्यों सर फेल होगा? देखिए आप क्या करोगे, यहां पर आप ले रहे हो present value 17 lakhs is equal to, we don't know annuity because that is loan amount equal loan amount, ठीक है सर। पीवीएफ कैसे निकालोगे दोस्तों? सर 1 डिवाइडेड बाय 1.09 करेंगे सर, 1 डिवाइडेड बाय 1.09 करेंगे सर, इज इक्वल टू करेंगे फर्स्ट ईयर। अब आप बोलो अगर आप 1 डिवाइडेड बाय 1.09 कर रहे हो और फर्स्ट ईयर आ रहा है तो फर्स्ट ईयर में इंस्टॉलमेंट भरा ही नहीं, आपका ईयर जो है वो तो 8 ईयर्स जो है वो 4 से 11 ईयर्स के बीच आ रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, is equal to M plus first year से शुरू नहीं करना पड़ेगा, फोर्थ ईयर से शुरू करना पड़ेगा। जाना कहां तक होगा, इलेवेंथ ईयर तक। तो चलो करके देखते हैं। First year no M plus, second year is equal to no M plus, third year is equal to no M plus, fourth year is equal to कर दिया अब M plus, fifth year also M plus, sixth year also M plus, seventh also, eighth also, ninth also, tenth also, eleventh also. तो अब आप 11 के बाद अगर एमआरसी दबाओगे तो आपकी कैल्सी पर आपका फैक्टर आता है 4.273, 274 ले लो, 4.274। क्यों सर 3 आ रहा है, आगे पढ़ना 8 है, राउंड ऑफ करना पड़ेगा उसको। सो 4.274 ये आपका आंसर आ गया। Therefore annuity is equal to loan instalment is equal to 17 lakhs divided by 4.274. Your answer will be 17 lakhs divided by 4.274. Your answer will be three lakh ninety-seven thousand seven fifty-four. Three lakh ninety-seven thousand seven sixty seven fifty-four. This is your loan installment, my dear friends. आपको ये इंस्टॉलमेंट कब से भरना है? फोर्थ ईयर एंड से। कब तक? इलेवेंथ ईयर एंड तक। सर ज्यादा हो जाएंगे सर, 11 साल हो जाएंगे। 11 साल नहीं होंगे, पहले 3 साल तुमने नहीं भरा है, first year, second year, third year नहीं भरा है, फोर्थ ईयर से शुरू हुआ है, इलेवेंथ ईयर तक चला है, मतलब 8 ईयर ही भरे तुमने। सिर्फ वो जो 8 ईयर है वो वन डैश एट नहीं है, फोर डैश इलेवन ईयर है। Sir one doubt sir, very important doubt sir, आप बोल रहे हो सर ये आपका लोन अमाउंट का इंस्टॉलमेंट हो गया, सर इस पर्सन ने तो 3 साल तक इंस्टॉलमेंट ही नहीं भरे, sir what about the interest for the first 3 years, what about the interest for the first 3 years sir? Yes my dear friends, that is adjusted in this answer. Where have we adjusted sir? आपने तो कैलकुलेट भी नहीं किया इंटरेस्ट, कर लिया, उसका इफेक्ट आ गया जब आपने नंबर ऑफ इयर्स फोर डैश इलेवन लिए ना, तभी उसका इंपैक्ट आ चुका था। फोर डैश इलेवन ईयर्स लिए ना, तभी आपका जो फैक्टर था उसमें उसका इंपैक्ट आ चुका है 4.274 में। यकीन नहीं आता आपको? एक काम करो, ये इंस्टॉलमेंट्स जो है ये आपके बिल्कुल फर्स्ट ईयर से ही शुरू हो रही है, सोचो। ओके, फर्स्ट ईयर से ही अगर ये शुरू होगा ना दोस्तों, तो ऐसे केस में 1 divided by 1.09 is equal to 1 2 3 4 5 6 7 8 करो और फिर जीटी दबा दो, आपका फैक्टर आएगा 5.535, 5.535। तो 17 लाख को अगर मैं डिवाइड बाय 5.535 करूंगा तो आंसर आएगा इससे कम, करके देख लो। 17 lakhs divided by this 5.535 is giving me three lakh seven thousand something, is giving me the answer three lakh seven thousand something. Whereas ये आंसर जो आया वो आया three lakh ninety seven thousand, मतलब भाई पर इंस्टॉलमेंट 90,000 एक्स्ट्रा। सर इतना ज्यादा क्यों ले रहे हैं ये लोग इधर? बिकॉज तुमने पहले 3 साल इंस्टॉलमेंट नहीं भरे ना, तो उसका इंटरेस्ट आ रहा है जिसका आपको पेमेंट करना पड़ेगा फ्यूचर इंस्टॉलमेंट्स में, तो इसलिए आपके इंस्टॉलमेंट का साइज बढ़ गया। अगर आप पहले साल से इंस्टॉलमेंट देना शुरू करते तो आपका इंस्टॉलमेंट का अमाउंट 3,07,146 आता, बट आपका इंस्टॉलमेंट का अमाउंट अब आ रहा है 3,97,754। इसका मतलब आप पर इंस्टॉलमेंट लगभग लगभग 90,000 एक्स्ट्रा दे रहे हो because of first 3 years interest. Yes, Aditi Parihar पूछ रहे सर ये बैच का टारगेट कब तक खत्म होने का है? सर ये batch Aditi we will be ending till 31st of January. Till 31st of January we will end this batch. Last date of this batch will be 31st of January के पहले। यस सर, मगर अभी तो जस्ट अभी अभी शुरू हुआ है सर, कल से तो एक महीना मतलब सर 19th हो जाता है sir. Yes I know, but बीच में संडे ऑफ रहेंगे, बीच में कुछ हॉलीडेज रहेंगे। यस, इस वजह से आपका जो बैच है वो बिल्कुल टाइम पर एकदम अच्छे से 31st ऑफ जनवरी को खत्म हो जाएगा। ओके आदिति, चलिए तो ये आ गया आपका लोन का instalment size. Therefore the loan installment size is rupees three ninety seven seven fifty four, three ninety seven seven fifty four. Okay done, आगे बढ़े। चलो ये भी डन हो गया है हमारा, सेवेंथ क्वेश्चन डन था। एट्थ क्वेश्चन पे आ जाओ। Raj has invested rupees 1 lakh in computer system and wishes to give it on lease. भाई राज ने 1 लाख रुपया इन्वेस्ट किया कंप्यूटर सिस्टम में आज, तो 1 लाख बन गया प्रेजेंट वैल्यू, ये 1 लाख बन गया present value. Yes sir, and he wishes to give it on lease. Lease मतलब रेंटल समझ लो आप। The life of the computer system is 5 years without any scrap value, without any scrap value. Okay, तो यहाँ पर लगभग लगभग अभी देखिए शिवम क्या बोल रहे हैं, 60 आवर्स, 2.5 आवर पर डे, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी तक लपेट जाएगा, लपेट लिया जाएगा। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, कभी-कभी आपके 2 आवर्स के बैच होते हैं, 2 आवर्स की जगह 2 आवर 30 मिनट्स की जगह 2 आवर्स के बैच होते हैं, कभी-कभी, कभी-कभी टू एंड हाफ आवर होंगे, तो कभी-कभी 3 आवर्स होंगे। तो 3 आवर्स तो बहुत कम होगा, बाकी 2 या टू एंड हाफ आवर ही होगा। आज जैसे कि 2 आवर्स का बैच रहेगा, क्योंकि बुक्स नहीं मिले तब तक आपका 2 आवर्स बैच चलेगा। तो नो डाउट, uh, यू नो लपटा देंगे आपकी भाषा में थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी के पहले, ठीक है। तब तक के लिए पेशेंस रखिए और जुड़े रहिए मेरे साथ। अमेजिंग जर्नी रहेगी, बिलीव मी। कॉन्फिडेंस लेवल तो अनदर लेवल पर ले जाऊँगा मैं आपको, मतलब आप सोच भी नहीं सकते ऐसा लेवल का हम लोग कॉन्फिडेंस लाएँगे, बिकॉज पूरा का पूरा रेगुलर कोर्स का मटेरियल सॉल्व हो रहा है यहाँ पर। मेरे कुछ रेगुलर बैच के स्टूडेंट्स हैं जिनके लेक्चर रेगुलर बैच में मिस हुए, वो भी इधर देख सकते हैं। आप इमेजिन करो, मतलब पूरा का पूरा बैच का मटेरियल सेम है, पूरे क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं वो सेम है, सिर्फ क्या डिफरेंस है तो वहाँ पर थ्योरी बहुत डिटेल में डिस्कस होती है, यहाँ पर थ्योरी का आइडिया दिया जाता है आपको, और वहाँ पर जो है each and every question solve किया जाता है। होमवर्क के लिए एक क्वेश्चन होता है, यहाँ पर बहुत होमवर्क होते हैं। आपसे मेहनत कराने का गारंटी मेरा है, आप बस मेहनत करने का गारंटी रखिए। चलिए आगे बढ़े तो यहाँ पर आपके पास, अ, बोला है कि कंप्यूटर का लाइफ जो है वो 5 इयर्स का है, इसका मतलब आपको लीज रेंटल जो मिलेगा वो 5 साल के लिए मिलेगा विदाउट एनी स्क्रैप वैल्यू, मतलब 5 साल के एंड में आपको वैल्यू कुछ नहीं मिलेगा। What should be the annual lease rent? Annual lease rent कितना होना चाहिए, मतलब ही वो आपको एन्युटी पूछ रहे हैं। एन्युटी कितना होना चाहिए, होना चाहिए? If lessor's opportunity cost of rate of interest is 20% per annum. Lessor मतलब ये राज है जो ये कंप्यूटर सिस्टम को खरीद रहा है, और वो कंप्यूटर सिस्टम को खरीद रहा है तो उसको ले-, कितना चाहिए रिटर्न? 20% चाहिए भाई। तो 20% बन गया आपका R. Yes, this is your R. तो अब ऐसे सिनेरियो में आपको देखना होगा कि आपके एनुअल लीज रेंट कितने रहेंगे। अब आप बताइए एनुअल लीज रेंट अगर आप 5 साल के लिए ले रहे हो, मतलब can we say this is finite annuity formula, this is finite annuity formula, जिसमें हम फॉर्मूला यूज करेंगे present value is equal to annuity into PVAF, present value is equal to annuity into PVAF R comma N. Yes, ये फॉर्मूला यूज होगा। एट्थ क्वेश्चन चलिए सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन का आपको 5 साल का पीरियड दिया, इसलिए फाइनाइट एन्युटी का फॉर्मूला यूज किया हमने। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 8।
Page number 12, present value is equal to annuity into PVAF R comma N, where present value is equal to rupees 1 lakh, जितने में कंप्यूटर आज खरीदा है वो ऑब्वियसली आज की वैल्यू हो गई। Then R is equal to required rate of return 20%, N is equal to number of years 5 years. बिल्कुल सही है सर। तो फिर ऐसे सिनेरियो में आपका आंसर आएगा 1 lakh is equal to annuity into PVF factor. PVF factor निकाल लेते हैं, 1 डिवाइडेड बाय 1.2, 1.2 क्यों सर, 20% इसलिए 1 year, 2 year, 3 year, 4 year, 5 year GT 2.991, 2.991 आपका आंसर आता है। अब आप एन्युटी का अमाउंट निकाल सकते हो। Annuity is equal to lease rental is equal to annuity is equal to lease rental is equal to 1 lakh divided by 2.991, 1 lakh divided by 2.991, your answer comes to 33,434, 33,434 आपका आंसर आता है। तो रुपीज 33,434 का रेंटल चार्ज करना पड़ेगा। यस, रुपीज 33,434 का रेंटल चार्ज करना पड़ेगा एवरी ईयर फॉर 5 इयर्स, तब जाके आपके 1 लाख पे 20% रिटर्न मिलेगा आपको। राज बाबू, राज ने खरीदा, ये लेसॉर है। सर लेसॉर क्या होता है? Sir lessor is the person who is the owner of asset, lessee is the person who is the user of asset. तो आप यूजर अगर रहोगे तो आपको एवरी ईयर ये देना होगा और राज को जो ओनर है उसको ये एवरी ईयर मिलेगा। डन सर। तो ये आपका एट्थ क्वेश्चन था। अब नाइन्थ पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 9 एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या बोलता है ये? You need rupees 10,000 for buying text book next year. You can earn 7% on your money. How much you need to invest today? Present value कितना रहेगा? और आपको 10,000 रुपए एक साल बाद चाहिए थे, फ्यूचर वैल्यू बन गया। आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो 7% रहेगा, ये आर बन गया। Number of years next year चाहिए था ना, बिल्कुल, तो एक ही साल तो है।
Number of years will be 1 year, number of years will be 1 year. Yes sir. तो फिर आपको प्रेजेंट वैल्यू मतलब आज कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मुझे बताइए। आपके टेक्स्ट बुक बाइंग के लिए आपको दस हजार रुपए कब चाहिए? एक साल बाद सर। कितनी बार चाहिए? एक ही बार चाहिए सर। टेक्स्ट बुक एक साल बाद खरीदना है, दस हजार रुपए चाहिए सर। इसका मतलब बन गया single cash flow. Single cash flow एक साल बाद का दस हजार, आज का कितना, मतलब सिंगल कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू निकालना है आपको। तो सिंगल कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला है PV is equal to FV into PVF R comma N. Ninth question, question number nine solve कर रहे हैं जिसमें टेक्स्ट बुक बाय करना है एक साल बाद। Question nine page number twelve, present value is equal to future value into PVF R comma N. Sir यही नहीं समझता कि कौन सा फॉर्मूला यूज करना चाहिए। बेटा वो फॉर्मूला यूज कर जो क्वेश्चन डिमांड कर रहा है। यहां पर टेक्स्ट बुक एक साल बाद बाय करना था, वो आपका फ्यूचर वैल्यू दिया था एक ही बार, एवरी ईयर नहीं था, पर एनम वर्ड यूज नहीं किया था, तो एन्युटी यूज नहीं होगा इधर। Yes, where future value is equal to ten thousand, R is equal to कितना दिया, you can earn seven percent on your money, and N जो है वो तो वन ईयर ही है। Therefore present value is equal to ten thousand into factor करना पड़ेगा one divided by one point zero seven is equal to दबाओगे तो फर्स्ट ईयर का फैक्टर वही आपका फैक्टर है point nine three five, point nine three five ये आपका आंसर आता है। और फिर finally point nine three five into ten thousand is rupees nine thousand three five zero. Rupees nine thousand three five zero is your answer. तो my dear friends, you need to invest nine three five zero today. तीन तीन डेसिमल फैक्टर लिया, आप चार डेसिमल भी ले सकते हो। आप चार डेसिमल लोगे आपका आंसर थोड़ा बहुत वेरी होगा, डजेंट मैटर। सर एग्जाम में कैसा होगा? एग्जाम में ये फैक्टर दिए रहते और अगर नहीं दिए रहेंगे तो आप तीन से चार डेसिमल ले सकते हो, आपका वेल एंड विश है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं लेने का, उसकी वजह से मार्क्स नहीं कट होते, याद रखिए। तो ये आपका नाइन थ्री फाइव जीरो आ गया। इसका मतलब आज अगर तुम नाइन थ्री फाइव जीरो इन्वेस्ट कर दोगे सेवन परसेंट से, तो एक साल बाद आपके खाते में वन थाउजेंड रहेंगे। रहेंगे क्या, चेक कर लेते हैं, प्लस सेवन परसेंट, अरे आ गया दस हजार चार रुपए। <laughs> तो ऊपर का साढ़े चार रुपए जो आ रहा है, that is your rounding off difference. Okay my dear friends, तो ये आ गया आपका आंसर नाइन्थ क्वेश्चन का।
अब बढ़ते आगे। बाय द वे ये पूरा बुक जो है ये मैंने Telegram चैनल पे शेयर कर दिया था कल। सॉफ्ट कॉपी आपको Telegram चैनल पे CA Prashant Sarda dash intermediate ये चैनल पे मिल जाएगा। आप ऑब्वियसली, आप ऑब्वियसली आगे बढ़कर उसे डाउनलोड कर कर आपके मेन बुक आने तक का इंतजार नहीं करते हुए शुरू हो सकते हो। आपका जो चैनल जहां से ये मिलेगा आपको, it is CA Prashant Sarda dash intermediate. Okay, CA Prashant Sarda dash intermediate ये आपका चैनल का नाम है। एफ एम इंटरमीडिएट एफ एम नाम का चैप्टर है, ये आपका Telegram चैनल है। यहाँ पर आपको पूरा का पूरा अपडेटेड मटेरियल मिल जाएगा आपकी बैच का, जिसमें ऑलरेडी ढाई हजार प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। यस, इतने सारे डाउनलोड्स हो चुके हैं ऑब्वियसली, इसीलिए बिकॉज इंडिया पूरा पढ़ रहा है, आपको भी पढ़ना है। ओके <clears throat> चलो आगे बढ़ते। तो यहां पर आपका सभी क्वेश्चंस डन है, अब दो ही क्वेश्चन बचे, question number 3 and question number 4। तो पहले क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व कर लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन बोलता है what is the present value of income stream which provides rupees 1000 at the end of year 1, okay, rupees 2500 at the end of year 2, ठीक है, and rupees 5000 during each of the year 3 through 10। क्या मीनिंग हुआ भाई इसका? 3 थ्रू 10 का मीनिंग क्या हुआ? 3 थ्रू 10 का मीनिंग ये है, 3 साल, 4 साल, 5वां साल, 6th year, 7th year, 8th year, 9th year, 10th year, हर साल आपको मिलेगा 5000। फर्स्ट ईयर में मिलेगा 1000, सेकेंड ईयर में मिलेगा 2500, थर्ड ईयर से लेकर 10th ईयर एवरी ईयर, इसको बोलते हैं 3 थ्रू 10। तो उस एवरी ईयर के पीरियड में आपको मिलेगा 5000। तो वो बोल रहे डिस्काउंटिंग रेट अगर 12% है तो बता दीजिए कि इसका आंसर क्या आना चाहिए, what will be the present value. तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 कैसे सॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर 3 में आपको first year, second year, 3 dash 10 year लेकर सॉल्व करना होगा। क्वेश्चन नंबर 3 पेज नंबर 12, क्योंकि आपको बार बार अमाउंट मिल रहा है, फर्स्ट ईयर में अलग, सेकंड ईयर में अलग, थर्ड ईयर से टेंथ ईयर हर बार सेम, तो आपको मल्टीपल कैश फ्लो फॉर्मेट का फॉर्मेट यूज कर कर भी सॉल्व करने आता है। कैसे आएंगे वो हम लोग ऑब्वियसली साथ में देखते हैं। Calculation of present value of income stream Year cash flow discounting factor DCF, discounting rate कितना दिया है? 12%। ईयर 1, ईयर 2, ईयर 3 से 10 ऐसे डायरेक्ट लिख सकते हैं। Obviously that will become annuity, obviously that will become annuity my dear friends. तो चलिए फर्स्ट ईयर में 1000 है शायद, सेकेंड ईयर में 2500 है, और थर्ड ईयर से लेकर टेंथ ईयर तक एवरी ईयर मतलब वो एन्युटी है 5000 का। तो चलो देखते हैं 1000 ही लिखा है क्या? यस। 2500 लिखा है, यस। 5000 लिखा है, बिल्कुल सही। तो ये कैश फ्लो तो एकदम सही है। अब हमें कैलकुलेशन करना है, 1 divided by 1.12 is equal to ये आपका फर्स्ट ईयर का फैक्टर 0.893, सेकेंड ईयर में 0.797, थर्ड ईयर में जो आंसर आया वो आपका मेन आंसर नहीं है। थर्ड ईयर से टेंथ ईयर कैसे करेंगे सर? थर्ड ईयर से एम प्लस शुरू, टेंथ ईयर तक एम प्लस, तो इज इक्वल टू के बाद एम प्लस, इज इक्वल टू के बाद M plus fourth year, is equal to के बाद M plus fifth, is equal to M plus six, is equal to M plus seventh, is equal to M plus eight, is equal to M plus nine, is equal to M plus ten. M R C दबाओ। इसके बाद मेमोरी रिकॉल अगर आप करोगे तो आपका आंसर 3.961 आता है। 3.961 आपका आंसर आता है, 960 आएगा एक्चुअली, 3.960 आपका आंसर आता है। यस सर, तो फिर ये आपका आंसर आ चुका है, बस आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो और मुझे बताओ आपका आंसर कितना है। Point eight nine three into one thousand eight hundred and ninety three, memory plus कर दिया मैंने। 2500 इंटू पॉइंट सेवन नाइन सेवन, 1993 आंसर आता है, मेमोरी प्लस कर दिया। 5000 into 3.96 is equal to 19,800 answer आता है, मेमोरी प्लस कर दिया मैंने। मेमोरी रिकॉल अगर मैं करूंगा तो आंसर आता है 22,686, 22,686 आपका आंसर आता है।
मीनिंग क्या हुआ सर इसका? इसका मीनिंग है बेटा कि अगर तुम आज इन्वेस्ट करोगे 22,686 एट द रेट ऑफ 12% तो फर्स्ट ईयर एंड आपको मिलेगा 1000, सेकेंड ईयर एंड आपको मिलेगा 2500 and third year, fourth year, fifth year, sixth year, seventh year, eighth year, ninth year, tenth year तक आपको एवरी ईयर फाइव फाइव थाउजेंड मिलेगा। Yes, and this is your today's value. इसका मतलब ये सभी वैल्यूज अगर आपको फ्यूचर में चाहिए तो आपको आज इन्वेस्ट करना होगा 22,686। सही जवाब, वेरी गुड। तो ये आ गया आपका थर्ड क्वेश्चन का आंसर। अब एक लास्ट क्वेश्चन बचा है, लास्ट क्वेश्चन बचा है guys. What is the present value of income stream which provides 2000 a year for the first 5 years? Okay ठीक है, 2000 a year for the first 5 years. 2000 a year मतलब क्या हो गया? अ ईयर मतलब क्या हो गया for the first 5 years? A year for the first 5 years, इसका मीनिंग क्या हुआ? ये बन गया पर एनम। फाइनाइट एन्युटी है ये, ये आपका फाइनाइट एन्युटी बन गया है। And rupees 3000 a year forever thereafter. Forever के बाद क्या लिखा है? There after. इसका मतलब आपको थ्री थ्री थाउजेंड तो मिलेंगे ही, बट वो फर्स्ट ईयर से नहीं मिलेंगे। हाँ इन्फिनाइट के लिए मिलेंगे रे बाबा, बट फर्स्ट ईयर से नहीं मिलेंगे। There after बोला है मतलब फिफ्थ ईयर के बाद सिक्स्थ ईयर ऑनवर्ड शुरू होगा। मतलब आपको पूरा क्वेश्चन का समरी अगर मैं बताऊं तो question will be, fourth question will be not that simple जिसे आप सोच रहे हो। अलग क्या रहेगा इस क्वेश्चन में, मैं आपको सॉल्व करके बताता हूं। प्रेजेंट वैल्यू, मतलब एक काम करते हैं, year 0, present value question mark, 1 2 3 4 5, rupees 2000 per annum मिल रहा है आपको, ठीक है sir. 6 7 8 dot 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 infinite years, मगर कब से? सिक्स्थ ईयर से। There after बोला ना, तो पांचवें साल के बाद देयर आफ्टर, तो sixth year onwards every year rupees 3000 per annum. कब तक सर? इन्फिनाइट तक। अगर इन्फिनाइट तक ये रहेगा तो ऑब्वियसली बात है आपका आंसर कितना आएगा?
Present value is equal to annuity into PVAF R comma N करना पड़ेगा। यहां पर 2000 ले लेंगे इनटू कैलसी लीजिएगा, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, फोर्थ क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10% दिया है ना बॉस, 10% बोला है क्लियरली, यस। तो फिर 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, discounting factor will be 10, 1 divide by 1.1 करना पड़ेगा आपको। First year, second year, third year, fourth year, fifth year, GT. आपका आंसर आता है 3.791, 3.791, and therefore present value is equal to आपका आंसर आएगा 3.791 into 2000, 7582 आंसर आएगा। ये आपका मेन आंसर का पार्ट 1 है, ये आपका मेन आंसर का पार्ट 1 है। ये आंसर निकाल कर रख दीजिए, मेन आंसर में ऐड करेंगे बाद में। ठीक है सर, डन। ऑब्वियसली वो मिल रहा है सर, इसका मतलब वो प्रेजेंट वैल्यू पे आ गया, ईयर 0 पे उसको निकाल कर रख दिया। अब बस सर 3000 का वैल्यू निकाल लो और उसमें ये ऐड कर लो। यस एब्सोल्युटली, बट 3000 का वैल्यू कैसे निकलेगा सर? 3000 सर एवरी ईयर है, इन्फाइनाइट ईयर्स तक है सर। तो सर हमको पक्का याद है, आपने बोला कि पीवी इज इक्वल टू, एक काम करते हैं यहां पर लिख रहे हैं for rupees 2000 per annum for the first 5 years, for rupees 2000 per annum for the first 5 years, ऐसा लिख दिया मैंने और उसका सॉल्यूशन हमने सॉल्व किया। अब वैसी सेम चीज for rupees 3000 per annum perpetually, perpetually after 5 years, after 5 years मतलब sixth year onwards, sixth year onwards हो जाएगा गाइज। और अगर वो सिक्स्थ ईयर ऑनवर्ड्स हो जाएगा तो फॉर्मूला बनेगा PV is equal to, yes Shivam very good, A divided by R. मगर यहां पर ए रहेगा 3000 और आर रहेगा 10%, तो प्रेजेंट वैल्यू का आंसर आएगा 3000 by 10%, 30,000 rupees. But friends, this is not present value, it is not present value because, क्यों सर? देखो अभी, because rupees 3000 per annum annuity is not starting, is not starting from first year. It is not starting from first year, my dear friends. अगर वो फर्स्ट ईयर से शुरू नहीं हो रही है तो वो आपका प्रेजेंट वैल्यू नहीं है। तो सर कैसे होता है सर फिर? अगर फर्स्ट ईयर से इनफाइनाइट ईयर्स होता तो वो फर्स्ट ईयर के बिगिनिंग की वैल्यू होती, मतलब ईयर जीरो की वैल्यू होती। अगर फर्स्ट ईयर एंड से शुरू होता इनफाइनाइट ईयर्स तक चलता तो वो ए बाय आर की वजह से फर्स्ट ईयर बिगिनिंग में आ गया, और फर्स्ट ईयर बिगिनिंग मतलब अभी ईयर जीरो। बट गाइज ये जो एन्युटी है ये तो शुरू हो रही है सिक्स्थ ईयर एंड से, तो आप ए बाय आर लगा रहे हो तो वो वैल्यू आ गई thirty thousand sixth year beginning, और सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग मतलब फिफ्थ ईयर एंड। फिर से बोलिए सर, ए बाय आर से वो वैल्यू जो आई है वो सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग पे आ गई, क्योंकि एन्युटी शुरू हो रही थी सिक्स्थ ईयर एंड से। थ्री थाउजेंड के बारे में बात कर रहा हूं मैं, तो एन्युटी शुरू हो रही थी सिक्स्थ ईयर एंड से, तो ए बाय आर की वजह से वो वैल्यू आ गई थर्टी थाउजेंड सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग पर। सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग हमारे लिए मैटर नहीं करता, हम उसको पीछे लाते और एंड ऑफ द ईयर कौन सा देखते, तो एंड ऑफ द ईयर फिफ्थ होगा। फिर वो सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग मतलब फिफ्थ ईयर एंड। सर अगर एंड ऑफ द ईयर में क्यों लाते? क्योंकि हमारे पास जो फैक्टर्स है दोस्तों वो एंड ऑफ द ईयर के फैक्टर्स है। आप जब बोलते हो first year factor is this point eight nine three, तो ये फर्स्ट ईयर के एंड के फैक्टर कहला जाता है। मतलब फर्स्ट ईयर एंड में वन रुपी मिलेगा तो आज का वैल्यू पॉइंट एट थ्री नाइन है। सेकेंड ईयर एंड में अगर वन रुपी मिलेगा तो आज का वैल्यू पॉइंट सेवन नाइन सेवन है। तो ये जो फैक्टर्स होते हैं ये ईयर के एंड के लिए होते हैं। अगर वो ईयर के एंड के लिए होते हैं तो ऑब्वियसली आपको यहां पर सिक्स्थ, सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग को बुलाना होगा फिफ्थ ईयर एंड, और ये थर्टी थाउजेंड को फिफ्थ ईयर एंड से जीरो ईयर पे लाना होगा। एक थर्टी थाउजेंड जो ये तो सिंगल अमाउंट हो गया, सिंगल अमाउंट को फिफ्थ ईयर से जीरो ईयर पे ला सकते हैं हम, फ्यूचर वैल्यू इंटू पीवीएफ कर कर, फ्यूचर वैल्यू इंटू पीवीएफ कर कर ला सकते हैं। तो यहाँ पे अपन ने बोला it is not present value because three thousand per annum annuity is starting not from first year. तो हम बोलेंगे since rupees three thousand per annum annuity is from sixth year end, comma, rupees thirty thousand value is at Sixth year beginning. Rupees 30,000 value is at sixth year beginning, that is fifth year end, that is fifth year end. अगर आपकी वैल्यू सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग पे आ रही है मतलब ही वो फिफ्थ ईयर एंड की वैल्यू है, और फिफ्थ ईयर एंड की वैल्यू कितनी है 30,000। देयरफॉर उसको हमें प्रेजेंट वैल्यू पे लाना होगा, तो हम बोलेंगे future value into PVF R comma N, where future value is equal to 30,000, R is equal to 10%, N is equal to 5 year. तो फिफ्थ ईयर एंड से उसे 0 ईयर पे लाओ। Therefore present value is equal to 30,000 future value into the factor for 5 years. 1 divided by 1.1, 1 2 3 4 5, 0.621. तो 0.621 आंसर आ गया आपका। 0.621 into 30,000. Your today's value comes to 18,630. ये आपका आंसर का पार्ट 2 है। 3000 का ये आज का वैल्यू आया 18,630। My dear friends please focus, बहुत इजी है। आप लोग अगर सोच रहे होंगे सर ये थोड़ा बाउंसर गया तो बहुत आसान है गाइस। आपका ए बाय आर जो है वो एन्युटी का अमाउंट ले रहा है और रेट ऑफ इंटरेस्ट ले रहा है, कहीं पर फैक्टर कैलकुलेशन तो कर नहीं रहा है। तो जैसे पीवीएएफ में अगर आपका कुछ सालों बाद आपका एन्युटी शुरू होता है फाइनाइट वाला, तो आपके पास कुछ तरीका है उसको डील करने का, is equal to but no M plus, फिर एम प्लस चालू। बट ए बाय आर में अगर फैक्टर ही नहीं निकल रहा है तो आप एडजस्ट कहां करोगे, कहीं नहीं कर सकते। तो फर्स्ट ईयर एंड से इन्फाइनाइट ईयर्स की वैल्यू रहेगी तो आपका प्रेजेंट वैल्यू निकलेगा ए बाय आर से। अगर आप सिक्स्थ ईयर एंड से इन्फाइनाइट ईयर्स बोल रहे हो तो वो वैल्यू आपका सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग पे आ गया और उससे फिफ्थ ईयर एंड कंसिडर करके हमने जीरो ईयर पे लाया, आज का वैल्यू लाया हम। बहुत सिंपल अगर मैं आपको समझाऊं तो सर यहां पर एक लॉजिक है। अगर दो स्टूडेंट है मेरे, एक को मैंने बोला चल फर्स्ट ईयर एंड से तेरे को थ्री थ्री थाउजेंड दूंगा इन्फाइनाइट ईयर्स तक scholarship, और दूसरे को बोला कि तुझे सिक्स्थ ईयर से मैं दूंगा scholarship three three thousand infinite years तक। तो दोनों जगह आप आंसर अप्लाई कर रहे हो A by R, A by R, दोनों जगह का आंसर आया थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड। तो इसका मतलब तुम्हारा कहना है कि सर आपने student one as well as student two को दोनों को सेम ऑफर दिया, सर कोई भेदभाव नहीं किया है। जबकि कितना गलत है, मैंने भेदभाव किया है, मैंने डिफरेंशिएट किया है, मैंने दूसरे स्टूडेंट को 5 सालों के लिए दिया ही नहीं 3000, सिक्स्थ ईयर से शुरू किया देना। तो सिक्स्थ ईयर से जो देना शुरू किया है उसको अगर तुम ए बाय आर लगा रहे हो तो वो वैल्यू सिक्स्थ ईयर बिगिनिंग की है, मतलब ही फिफ्थ ईयर एंड की है 30,000, और उस 30,000 को तुम्हें फिफ्थ ईयर से उठाकर जीरो ईयर पे लाना है by using the formula future value is equal to present value in, uh, future value into PVF gives you present value. ये फॉर्मूला पुट अप करना पड़ेगा आपको और तब जाके आपका आज का प्रेजेंट वैल्यू आ गया। अब 18,630 क्या है सर? थ्री थ्री थाउजेंड की आज की वैल्यू। 7582 क्या है सर? टू टू थाउजेंड की प्रेजेंट वैल्यू। तो बस पार्ट वन और पार्ट टू दोनों अगर ऐड कर देंगे तो टोटल वैल्यू मिल जाएगी आपको। मतलब two two thousand per annum की भी वैल्यू मिल जाएगी सेवन फाइव एट टू, और three three thousand per annum की भी वैल्यू मिल जाएगी जो हमने अभी निकाला था एटीन थाउजेंड सिक्स थर्टी। दोनों को ऐड करना पड़ेगा इसका मतलब। Therefore total present value of income stream is equal to 7582 plus 18,630 is equal to 26,212। आप चार डेसिमल लोगे तो आपका आंसर थोड़ा वैरी होगा, दैट्स इट, एक दो रुपए का डिफरेंस आएगा। ओके, तो यहां पर आपका आंसर आ चुका है 26,212। What is 26,212 sir? अगर आज तुमने 26,212 इन्वेस्ट किया तो पहले पांच साल टू टू थाउजेंड मिलेगा and six year onwards infinite years के लिए थ्री थ्री थाउजेंड मिलेगा। यस, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है तो। वेरी गुड। तो चलिए यहां पर हम बोल सकते हैं कि हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी का सभी पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया और ये जो भी हमने डिस्कशन किया अभी, ये डिस्कशन आपका चैप्टर नंबर वन से था। इसके अंदर टोटली हमारे पास नाइन क्वेश्चंस थे, नाइन के नाइन क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए, सभी प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स हमने डिस्कस किए। Relevance of time value of money में हमने डिस्कशन किया था रिस्क का, प्रेफरेंस ऑफ प्रेजेंट कंजम्पशन का, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी का और इन्फ्लेशन का। इसके अलावा दोस्तों कुछ थियोरेटिकल पार्ट है जो आप नॉर्मली देख सकते हो, मैं आपको बस आइडिया दे रहा हूं, ठीक है। There are two concepts here. First is called as financial distress and insolvency. क्या नाम है? Financial distress and insolvency. जब एक कंपनी का आउटफ्लो का कमिटमेंट ज्यादा है और इनफ्लो आने वाला कम है तो उसे बोलते हैं फाइनेंशियल डिस्ट्रेस। फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है कंपनी, इसका मतलब इनफ्लो जो आ रहा है वो कम है। सपोज तो दो लाख रुपए एवरी मंथ मिल रहा है मुझे, मगर मुझे बैंक को ईएमआई देना है तीन लाख एवरी ईयर, एवरी मंथ, तो मुझे मिलने वाला अमाउंट है टू लाख, मुझे पे करने वाला अमाउंट अगर थ्री लाख रहेगा तो ऑब्वियसली ये इम्बैलेंसमेंट है, मैं कब तक बैलेंस करूँ ना, मैं उसको क्या कर सकता हूँ, मैं friend from, uh, loan from friend, loan from relative, ये सब करूंगा, फिर फ्रेंड भी भाग जाएगा और रिलेटिव भी भाग जाएगा, बोलेगा भाई मत आ तू मेरे पास। तो ऐसे केस में इस कंपनी को बोलते हैं फाइनेंशियल डिस्ट्रेस वाली कंपनी, जिसका आउटफ्लो का कमिटमेंट ज्यादा है और आने वाला इनफ्लो कम है। <clears throat> अगर कोई कंपनी फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में आता है और कंटिन्यूड रहता है, मतलब झेले जा रहा है, झेले जा रहा है, झेले जा रहा है, तो धीरे धीरे वो लोन के इंस्टॉलमेंट्स पे करने के लिए और लोन लेता है और बस देखते देखते लोन इतने बढ़ जाते हैं कि assets are less and liabilities are more, means it will lead to insolvency.
Continued financial distress will lead to insolvency. तो सर क्या करना चाहिए? सर इस इंसॉल्वेंसी को बचने के लिए क्या करना चाहिए? इस इंसॉल्वेंसी से बचने के लिए आपको एज अ कंपनी एसेट्स बेचने होंगे less than market value. Yes, assets बेच देने होंगे लेस देन मार्केट वैल्यू और आपके लोन का भुगतान कर देना चाहिए, चुकता कर दो पूरा लोन और लोन को इतना कम रखो कि आपके इनफ्लो का अमाउंट ज्यादा है और आपका कमिटमेंट ऑफ आउटफ्लो कम है। यस, ये होता है फाइनेंशियल डिस्ट्रेस से बाहर आने का तरीका। तो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस मतलब commitment of outflow is more than inflows जो आ रहे हैं। कंटिन्यूड फाइनेंशियल डिस्ट्रेस अगर रहेगा तो will lead to insolvency because loan पे लोन और बढ़ते जाएंगे। अगर फाइनेंशियल डिस्ट्रेस से बाहर आना है तो तुरंत कोई एसेट बेचना होगा generally less than market value, क्योंकि आपको पैसों की जरूरत है। यस, तो ये था फाइनेंशियल डिस्ट्रेस इंसॉल्वेंसी। एक और, अ, यहाँ पर थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है फाइनेंशियल अकाउंटिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट। भाई साहब ये तो आपका ग्रुप वन और ग्रुप टू का सब्जेक्ट हो गया। एडवांस अकाउंटिंग मतलब ही फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, जहां पे हम ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट बनाते हैं, और फाइनेंशियल मैनेजमेंट वो होता है जहां पे हम फैसले लेते हैं फ्यूचर के। आपका जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग है ये पास्ट से डील करता है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपका फ्यूचर डिसीजन मेकिंग करता है। बट फाइनेंशियल अकाउंटिंग का जो आउटपुट है ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट वगैरह, ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए इनपुट रहेगा। वहां पर जो भी आप प्रिपेयर करते हो वो स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट को देखकर प्रिपेयर करते हो, उसी फॉर्मेट्स में प्रिपेयर करते हो। यहां पर ऐसा कोई स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट करना चाहिए। यहां पे कोई स्पेसिफाइड फॉर्मेट्स भी नहीं है। वहां पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स प्रिंसिपल्स है गवर्न करने वाले, यहां पर ऐसा कोई प्रिंसिपल गवर्न नहीं होता है। यू नो, आपके ही फॉर्मेट, आपके मैनेजमेंट के लिए आप ये डिसीजन मेकिंग कर रहे हो, फॉर्मेट तो आपके ही रहेंगे। आप जिस फॉर्मेट में चाहो उस फॉर्मेट में आप आंसर कर सकते हो यहाँ पर, बट फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आपके फॉर्मेट्स भी रिजिड होते हैं, फिक्स होते हैं। वहां पर principle of revenue recognition, standards, legal requirement सब पिक्चर में आता है। यहां पर ऐसा कुछ नहीं होता है। यहां पर tools and techniques of financial management use होता है डिसीजन मेकिंग के लिए। तो ये था financial accounting and financial management. Simple भाषा में अगर मैं क्लोजिंग स्टेटमेंट बताऊं तो जहां फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड होता है, ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट वगैरह, वहां से फाइनेंशियल मैनेजमेंट शुरू होता है, बिकॉज वही चीजें फाइनेंशियल मैनेजमेंट एज इनपुट लेता है। यस गाइस, और इसके अलावा आपके सिलेबस में एजेंसी प्रॉब्लम, एजेंसी कॉस्ट नाम की चीज है। What is agency problem and agency cost? जो आपके, अ, मैनेजर्स होते हैं कंपनी के, उसको बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, बीओडी। वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो आपकी कंपनी को संभालने के लिए ऑब्वियसली वो जो फैसले लेंगे वो कंपनी के हित में, कंपनी के फेवर में लेने चाहिए, शेयर होल्डर के लिए लेने चाहिए। बट कभी-कभी वो ऐसा कर सकते हैं कि खुद का इंटरेस्ट आगे रखकर, पर्सनल इंटरेस्ट आगे रखकर कंपनी का इंटरेस्ट, शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट पीछे रख देते हैं फॉर पर्सनल बेनिफिट्स। जैसे कि कमीशन मिल गया उनको, उनको कोई ब्राइब मिल गया और उन्होंने कंपनी के लिए गलत फैसला लिया। कोई लैंड बाय करना था, ज्यादा कॉस्ट पे बाय कर लिया।
कोई एसेट बेचना था, कम से कम दाम में बेच दिया, निपटा दिया, कंपनी का नुकसान बट खुद का फायदा। इसको बोलते हैं एजेंसी प्रॉब्लम। और एजेंसी प्रॉब्लम में ये देखिए बोर्ड में लिखा है clearly, agency problem is the chances that the managers may place personal goal ahead of goal of owners. तो भाई ऐसे केस में ऑब्वियसली वेल्थ मैक्सिमाइजेशन नहीं होगा, शेयर वैल्यूज नहीं बढ़ेंगी, इसीलिए company has to incur agency cost. To overcome it company has to incur agency cost. उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एजेंसी कॉस्ट इनकर करना होगा। एजेंसी कॉस्ट चार टाइप के, मॉनिटरिंग, ध्यान दो कंप्लीटली आपके मैनेजर्स की तरफ, बॉन्डिंग, फील कराओ कि भाई कंपनी तेरा ही तो है, भाई ईसॉप दे दो, और क्या करोगे आप, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम में उनको लोन दे दो, आप शेयर्स दे दो, कंपनी ऑटोमेटिकली उनका बनेगा, बॉन्डिंग क्रिएट हो जाएगा, वो कंपनी के शेयर होल्डर एंगल से ही सोचेंगे। फिर पर्सनल बेनिफिट वहां पे भी तो लिंक कर दिया ना तुमने। फिर अपॉर्चुनिटीज दो, आपके राइट मैनेजर्स को राइट अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए ताकि वो पर्सनल गोल अहेड नहीं रखे, वो हर वक्त खुद के प्रमोशन और कंपनी के बेटरमेंट के लिए सोचे। एंड स्ट्रक्चरिंग करो, जिन लोगों को आपने टॉप लेवल मैनेजमेंट में रखा है वो अच्छे परफॉर्म करने वाले लोगों ने चाहिए रादर देन कितने साल से साथ में है। यस गाइस, तो स्ट्रक्चरिंग वो होता है दोस्तों जहां पर राइट पर्सन को राइट लेवल पे रखा जाता है ताकि वो लीड करे टीम को अच्छे से, तो that is called as structuring. अगर स्ट्रक्चरिंग में गड़बड़ है तो इंसान बेईमानी करता है, अदरवाइज बेईमानी की जरूरत नहीं गिरती उसको जनरली। तो एजेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ये एजेंसी के कॉस्ट इनकर करने पड़ते हैं, मतलब ये चार कॉस्ट इनकर करने पड़ते हैं, मॉनिटरिंग करना पड़ता है, बॉन्डिंग क्रिएट करना पड़ता है आपके मैनेजर्स के साथ, देन अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना पड़ता है उनको ताकि वो कंपनी के हित के लिए काम करे, खुद के पर्सनल बेनिफिट के लिए नहीं करे। और लास्ट में स्ट्रक्चरिंग ऐसा करो कि जो अच्छा काम करे उसको प्रमोशंस, और जो कम अच्छा काम करे वो नीचे ही रहेगा, और जो बेकार काम कर रहा है उसे बाहर निकाल दिया जाएगा। तो बाय डिफॉल्ट परफॉर्मेंस बेस्ड चीजें चलती जाएगी और आपकी कंपनी में एजेंसी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा। यस सर, बैंक बोल देते हैं मेरे फॉर्मेट में 5 इयर्स प्रोजेक्टेड, जीरोधा एज एजेंसी समझ सकते क्या सर? नहीं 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 नहीं, वो एजेंसी नहीं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। आपके जो एजेंट्स होते हैं वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, ये कंपनी एंगल से बेटा, इंडिविजुअल एंगल से नहीं है। ये शेयर मार्केट के एंगल से मत सोचो तुम, ये कंपनी के एजेंट्स जो होते हैं, एजेंट्स वो होते हैं शेयर होल्डर जिनको अपॉइंट कर रहे हैं टू रन द कंपनी, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। यहाँ पे agent is nothing but बीओडी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। और वो किसका एजेंट है सर? शेयर होल्डर का, बिकॉज ओनर के बिहाफ पे वो लोग एक्ट कर रहे हैं ना, तो वो हो गए एजेंट। और उनका प्रॉब्लम है कि वो पर्सनल गोल सामने रख रहे हैं कंपनीज के गोल के सामने, और ऑब्वियसली पर्सनल गोल में फायदा ज्यादा मिल रहा है इसलिए कंपनी के गोल्स पीछे गए, इग्नोर हो गए। इस प्रॉब्लम को बोलते हैं एजेंसी प्रॉब्लम, एजेंसी कॉस्ट। तो चलिए दोस्तों, यहां पर हमने कंप्लीट कर लिया हमारा चैप्टर नंबर वन। अब आते हैं चैप्टर नंबर टू की तरफ। चैप्टर नंबर टू जो है आपके सिलेबस का वो है leverages. Come on my dear friend, come on, buck up, buck up. Leverages start करेंगे हम लोग। लेवरेज हमारा चैप्टर नंबर टू है सर। मतलब यहां पर ऐसे ही होगा कि सर एक दिन में एक चैप्टर खत्म हो जाएगा क्या, दो दिन में एक चैप्टर खत्म हो जाएगा क्या? सर नहीं, वेटेज के अनुसार होगा, मत टेंशन लीजिए। ओके, लेवरेजेस क्या होते हैं सर? लेवरेज मतलब सर आपने बोला था एडवांटेजेस। यस, लेवरेज मतलब होता है एडवांटेज। और लेवरेज कैसे समझेंगे, देखिए मेरे साथ, जो जो मैं यहां पर लिखूंगा आपको भी लिखना है। लेवरेज का मतलब अब तक आपने एडवांटेज देखा है, चलो वहीं से शुरुआत करते हैं। ओके, तो चैप्टर नंबर टू लेवरेजेस। तो जब हम बोलते हैं लेवरेज तो कितने टाइप के लेवरेज होते हैं? तीन टाइप के होते हैं सर। लेवरेज जो होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं सर। कौन से तीन टाइप के लेवरेजेस होते हैं देख लीजिए अभी। पहला लेवरेज आता है ऑपरेटिंग लेवरेज, दूसरा लेवरेज आएगा दोस्तों financial leverage, and third type जो इनके बीच आएगा उसको हम बुलाते हैं कंबाइंड लेवरेज। क्या बुलाते हैं? कंबाइंड लेवरेज। तो कितने टाइप के लेवरेजेस हो गए? तीन sir, financial, operating, combined, operating, financial, combined. Okay, तो ऑपरेटिंग लेवरेज जो होता है इसी को डीओएल बोलते हैं, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज, और डीओएल। फाइनेंशियल लेवरेज जो होता है इसी को और करके लिखते हैं DFL, degree of financial leverage. एक ही बात है, आप ऑपरेटिंग लेवरेज बोलो या डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज बोलो, एक ही बात है। फाइनेंशियल लेवरेज बोलो या डीएफएल बोलो। सर डीएफएल एग्जाम में लिख सकते हैं क्या सर? डीओएल, डीएफएल ऐसे शॉर्ट फॉर्म एग्जाम में अलाउड है क्या सर? यस, ये स्टैंडर्डाइज शॉर्ट फॉर्म है और ये एग्जाम में लिखा जा सकता है। नाउ जब हम ऑपरेटिंग लेवरेज बोलते हैं, कंप्लीट फोकस अब हम लोग ऑपरेटिंग पे करेंगे। तो taking Advantage of operations of business होता है। जब हम ऑपरेटिंग लेवरेज बोलते हैं, we are taking advantage of operations of business, that is dash, that is dash. क्या चीज का एडवांटेज लिया जा रहा है, दैट इज डैश। देखते हैं, ठीक है। यहां पर जब हम फाइनेंशियल लेवरेज बोलेंगे तो ऑब्वियसली यहां पर भी एडवांटेज लिया जा रहा है, taking advantage of finance of business, taking advantage of finance of business, that is dash. तो ये डैश पे क्या आएगा वो देखते हैं आगे के पार्ट में, ठीक है। तो ये हमारा मेन पेज है, ये मेन पेज के नीचे आप सॉल्व करोगे, मतलब ये मेन पेज पूरा मुझे ब्लैंक चाहिए, जो जो मैं लिख रहा हूँ वही ये मेन पेज पे आना चाहिए, जो भी एग्जाम्पल वगैरह रहेंगे वो अगले पेज पे आएंगे। यहां पर पहले आप ऑपरेटिंग लेवरेज लिख दो। तो फ्रेंड्स ऑपरेटिंग लेवरेज और DOL, degree of operating leverage, ये क्या होता है? तो ऑपरेटिंग पार्ट पहले समझ लेते हैं। आप सबको सेल्स पता है, माइनस अगर मैं टोटल कॉस्ट करूं तो क्या होगा? ऑब्वियसली सर आपको प्रॉफिट मिलेगा सर। बस सेम चीज मैं ऑपरेटिंग को बोलूंगा। ऑपरेट करना मतलब सेल्स कमाना, प्रॉफिट कमाना है, तो सेल्स पहले अर्न करना है, और सेल्स में से टोटल कॉस्ट अगर मैं लेस कर दूंगा तो मुझे मिलेगा मेरा प्रॉफिट, मुझे मिलेगा मेरा प्रॉफिट। यस, तो यहां पर हम लोग बोलेंगे ये सेल्स, इसमें से माइनस करेंगे दो बातें, वेरिएबल कॉस्ट और नीचे माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट अगर चला जाए तो कॉस्टिंग में भी आपने पढ़ा है, उसको बोलते हैं कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन एंड कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट अगर चला जाए तो प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशन, जिसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट बोलते हैं आप, जिसका एक और नाम है उसको EBIT बोलते हैं, earning before interest and tax. EBIT बोलते हैं, earning before interest and tax बोलते हैं। तो ये आपका ऑपरेटिंग पार्ट हो गया दोस्तों, अच्छे से देखिए, ये आपका ऑपरेटिंग पार्ट हो गया है।
सेल्स से लेकर ईबीआईटी तक के पार्ट को ऑपरेटिंग पार्ट बोलते हैं। अब इसका हमें एडवांटेज लेना है। सर एडवांटेज लेना है मतलब क्या करना है सर? मैं सेल्स बढ़ाऊंगा दस परसेंट से और मेरा रिजल्टेंट प्रॉफिट बीस परसेंट से बढ़ जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो am I getting advantage? Yes sir, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हो दस परसेंट की और रिटर्न दस नहीं आ रहा है सर, बीस परसेंट आ रहा है, मतलब आपको मिल गया फायदा। But sir how is this possible? आपका सेल्स तो दस परसेंट से ही बढ़ा तो आपका प्रॉफिट भी दस परसेंट से ही बढ़ना चाहिए सर। नो, ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? एक एग्जांपल लेकर देखते हैं। एग्जाम्पल ऑफ डीओएल, ठीक है, particulars, case one and case two. तो दो केसेस जानबूझ के हमारे स्टडी के लिए ले रहे हैं हम लोग, एक केस वन और एक केस टू। और मान लीजिए कि ये जो सेल्स से लेके ईबीआईटी तक का पार्ट था ये हम लोग वहां पर लिख देंगे। सेल्स से लेके ईबीआईटी तक का पार्ट जो था वो हम लोग यहां पर लिख देंगे। सेल्स से अभी सपोज टेन लैक्स, वेरिएबल कॉस्ट है सपोज सेवेंटी फाइव परसेंट, फिर आएगा आपका कंट्रीब्यूशन, तो ये आ जाएगा सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये आ जाएगा two lakh fifty thousand, right sir. अब माइनस करेंगे हम फिक्स कॉस्ट, अब माइनस करेंगे हम फिक्स कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट लेस करेंगे तो फिक्स कॉस्ट कितना गिवन है, सपोज एग्जांपल के तौर पे अपन गिवन लेते हैं इसको, और ये गिवन है वन लाख, तो फिर ऐसे सिनेरियो में हमारा जो रिजल्टेंट प्रॉफिट है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ रहा है, रिजल्टेंट प्रॉफिट आ रहा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो गाइज ये आपका केस वन हो गया। अब जस्ट इमेजिन करो कि आपने केस वन से केस टू पे जाते वक्त सेल्स को बढ़ा दिया दस परसेंट से। किसको बढ़ा दिया? सेल्स को बढ़ा दिया। कितने से? दस परसेंट से। तो अब ऐसे सिनेरियो में क्या होगा आपका नीचे का आंसर, क्या होगा परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कितना होगा देखते हैं। बोलिए, दस परसेंट से मेरा सेल्स बढ़ा है तो टेन लाख का दस परसेंट ऑब्वियसली इलेवन लाख, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट मेरा वेरिएबल कॉस्ट है तो एट लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आता है। या तो आप सेल्स का सेवेंटी फाइव परसेंट ले लो, या तो आप सेवन लाख फिफ्टी को टेन परसेंट से बढ़ा दो, एक ही बात है sir. Seven lakh fifty thousand plus ten percent sir eight lakh twenty five. तो आप एट लाख ट्वेंटी फाइव अगर मैं टेन लाख इलेवन लाख में से माइनस कर दूं तो मेरा आंसर टू लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड आता है।
तो मेरा आंसर कितना आता है? 2,75,000। ये मेरा कंट्रीब्यूशन आ गया। Fix cost sir, fix cost भी बढ़ा दो सर 10% से। नहीं, फिक्स कॉस्ट नहीं चेंज होता, total fix cost remains constant, और इसीलिए यहां का फिक्स कॉस्ट जो है वो 1 लाख ही रहेगा, और इसकी वजह से आपका जो रिजल्टेंट आंसर आएगा वो 1,75,000 आएगा। अब 1,75,000 अगर आ रहा है तो कितना percent change, therefore percentage change in EBIT कितना आएगा, कितना आएगा बेटा परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी? तो 1,75,000 माइनस 1,50,000 डिवाइडेड बाय 1,50,000 इंटू 100, 16.67% आ रहा है, 16.67% आ रहा है। कैसे निकाला सर आपने ये? 1,75,000 का ईबीआईटी माइनस 1,50,000 का ओल्ड ईबीआईटी डिवाइडेड बाय 1,50,000 का ओल्ड ईबीआईटी इंटू 100। तो ये आ गया आपका percentage change in EBIT. Percentage change in EBIT comes to 16.67। Yes, 8.5 कैसे आता है भाई? कोमल बोल रहे sir is it free FM batch? Yes Komal, for 2-3 days again it will be free on YouTube. It is exam oriented paid batch which we are taking as demo classes on YouTube, and soon we will be shifting to app, but for that we'll require another two, two lectures more. So another 2 lectures you can enjoy free, and you can see their style of teaching, the in-depth coverage of syllabus and everything, and you can decide. तो चलिए आपका आंसर आया 16.67। आपने सेल्स बढ़ाकर मेहनत कितनी की? 10% सर। सुनिए अच्छे से, आसान है, इधर ध्यान दीजिए, आसान है सब कुछ, ठीक है। आपने मेहनत की, सेल्स बढ़ाया, कितने की मेहनत की? 10% की सर, मगर रिजल्ट कितना आया? 16.67% सर। इसका मतलब हमारा रिजल्ट अच्छा आया सर, हमने जितनी मेहनत की ना उससे ज्यादा रिटर्न मिला है सर हमको, क्योंकि हमारा प्रॉफिट 16.67 से बढ़ गया। यस माय डियर फ्रेंड्स, आपने सेल्स बढ़ाया 10% से, बट आपका प्रॉफिट बढ़ गया है 16.67 से। क्या आपको एडवांटेज मिला? यस, इसी को हम बोलते हैं ऑपरेटिंग लेवरेज। कितने टाइम का एडवांटेज मिला उसको हम बुलाते हैं ऑपरेटिंग लेवरेज। तो आपका ऑपरेटिंग लेवरेज कितना है? Is nothing but DOL is equal to percentage change in EBIT divided by Percentage change in sales, which is nothing but 16.67 divided by 10, which comes to 1.667 times. 1.667 times आपका आंसर आता है दोस्तों। Percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. Sir ऐसा फॉर्मूला क्यों बना? मुझे देखना था कि मुझे एडवांटेज कितना टाइम्स का मिल रहा है। मैंने मेहनत किया 10% का, रिटर्न आया 16.67% के, तो ऑब्वियसली मुझे देखना था कि हर एक परसेंट के लिए कितना मेहनत का रिवॉर्ड आ रहा है। तो इसलिए मैंने देख लिया कि 16.67 डिवाइड बाय 10 मैं कंपेयर करके देख रहा हूं तो मुझे समझ रहा है कि 1.667 टाइम्स का आपका आंसर आता है। This is your degree of operating leverage. What is the meaning of 1.667? Every 1% change in sale is changing your EBIT by 1.667 times. Yes sir, but sir ये क्यों हो रहा है सर ऐसा? 10% से सेल्स बढ़ा तो 10% से ही हमारा प्रॉफिट बढ़ना चाहिए था सर। बिल्कुल सही हो आप, बिल्कुल करेक्ट हो आप। अगर यहां पर फिक्स कॉस्ट 10% से बढ़ता तो आपका फिक्स कॉस्ट 1 लाख था और 1 लाख ही है, इसकी वजह से आपका प्रॉफिट जो है वो बढ़ गया। कुछ कॉस्ट ऐसे होते हैं जो आउटपुट बढ़ाने के बावजूद भी सेम रहते हैं, तो ऑब्वियसली उन कॉस्ट का हमको फायदा मिल रहा है, एडवांटेज मिल रहा है। और अगर इसी का एडवांटेज मिल रहा है तो एक काम कर लो, इसको बॉक्स में डालो, हाईलाइट कर लो, चलो इसको हाईलाइट कर लो और डायरेक्टली इसका इंपैक्ट मेजर कर लो। फिक्स कॉस्ट का ही इंपैक्ट मेजर कर लेते हैं डायरेक्टली। तो फिक्स कॉस्ट का ही इंपैक्ट अगर मेजर करना है तो फिक्स कॉस्ट के पहले है कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट के बाद है ईबीआईटी। फॉर्मूला बनेगा डायरेक्टली। किसी भी चीज को अगर कंपेयर करना है तो बिफोर एंड आफ्टर को कंपेयर करते हैं। तो बिफोर फिक्स कॉस्ट कंट्रीब्यूशन है, आफ्टर फिक्स कॉस्ट ईबीआईटी है, तो हमारा फॉर्मूला बनेगा contribution upon EBIT, contribution divided by EBIT. This is second formula for DOL. ये सब किसकी वजह से हुआ? आपको ज्यादा बेनिफिट क्यों मिल रहा है? फिक्स कॉस्ट की वजह से। तो डायरेक्टली फिक्स कॉस्ट को ही देख लो ना, डायरेक्टली फिक्स कॉस्ट को ही देख लो, उसका इंपैक्ट देख लो कितना हो रहा है। तो इसलिए आपका डीओएल का सेकंड फॉर्मूला बनता है फिक्स कॉस्ट के पहले कंट्रीब्यूशन एंड फिक्स कॉस्ट के बाद EBIT. Your formula is contribution by EBIT, but this is applicable only for singular data. जब सिंगल सिंगल डेटा होते हैं तब आप ये एप्लीकेबल कर सकते हो। तो इससे भी सेम आंसर आएगा जो ये ऊपर आया, बट ओनली फर्स्ट डेटा में आएगा, सिंगुलर डेटा में आएगा। तो आपका पहला डेटा जो है वो है कंट्रीब्यूशन टू लाख फिफ्टी और ईबीआईटी वन लाख फिफ्टी। तो एक काम करो, two lakh fifty thousand divided by one lakh fifty thousand करके देख लो, आपका आंसर 1.667 टाइम्स आता है।
2.5 divided by 1.5, yes answer is 1.667। बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप, बिल्कुल सही आंसर है। तो गाइज ये डीओएल जो है ये कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, ये फॉर्मूला क्यों बना? फिक्स कॉस्ट के पहले कंट्रीब्यूशन है, फिक्स कॉस्ट के बाद ईबीआईटी है। आप इंपैक्ट ऑफ फिक्स कॉस्ट देख रहे थे, ये डीओएल में आप क्या देख रहे हो? Impact due to fix cost, इसलिए फिक्स कॉस्ट के पहले वाले फिगर को फिक्स कॉस्ट के बाद के साथ कंपेयर करके ये आंसर निकाला जो हमारे पहले वाले आंसर से मैच हुआ। बट याद रखिए ये सिर्फ पहले डेटा में मैच होगा, सेकंड डेटा में मैच नहीं होगा। अगर आप same formula contribution by EBIT इधर लगा दोगे two lakh seventy five by one lakh seventy five, तो आंसर नहीं आता है दोस्तों, देख लो आप, आंसर नहीं आता है, देख लो। तो अगर आप आंसर लगाओगे 2.75 डिवाइडेड बाय 1.75 तो आपका आंसर आता है 1.57। That means this data, this whole thing is applicable only and only for, बोलिए, this whole thing is applicable only and only for dash singular data. तो फर्स्ट केस डेटा में एप्लीकेबल है। अगर आपको दोनों केसेस में लेवरेज पूछे तो दोनों जगह अप्लाई करोगे, दोनों जगह अलग लेवरेज आने वाले हैं। दोनों के बीच का लेवरेज पूछा तो परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला यूज होगा। दो डेटा दिए, दोनों के बीच का लेवरेज पूछा तो percentage change in EBIT upon percentage change in sales, उससे ही आंसर आया। बट अगर दो डेटा दिया और दोनों डेटा पर लेवरेज पूछा है आपको, दोनों डेटा पर लेवरेज पूछा है तो आपका फॉर्मूला बनेगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी और दोनों जगह आंसर ऑफकोर्स फिर अलग आएगा। तो ये था आपका डीओएल का लॉजिक। तो मेन पेज पे आइए जहां हमें हमने फॉर्मूला लिखना है और सब कुछ लिखना है। तो यहां पर हमने लिखा था taking advantage of operations of business, operations of business that is क्या बोलेंगे, fixed cost. Operations of business that is fixed cost. तो हम किसका एडवांटेज ले रहे हैं? फिक्स कॉस्ट का एडवांटेज ले रहे हैं, फिक्स कॉस्ट। एंड यहां पर फॉर्मूला लिखेंगे DOL is equal to percentage change in EBIT, delta का साइन जो है वो चेंज के लिए यूज होता है, याद है ना आपको। तो percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, ये फॉर्मूला यूज होगा दोस्तों आपका। और इसके साथ साथ अगर आप वो जो फिक्स कॉस्ट का लॉजिक बोल रहे थे, before fix cost and after fix cost को कंपेयर करना है, वो वाला लॉजिक सिंगुलर डेटा वाला फॉर्मूला, तो उस केस में आपका डीओएल का फॉर्मूला बनेगा और DOL is equal to fix cost के पहले contribution divided by fix cost के बाद ईबीआईटी। तो आपका फॉर्मूला क्या बन गया, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। क्या फॉर्मूला बन गया आपका? Contribution by EBIT. Yes my dear friends, तो ये आपका ओवरऑल लॉजिक है आपके डीओएल के दो फॉर्मूले से। आप मेन पेज पे फॉर्मूला लिखोगे और एग्जाम्पल जो है वो अगले पेज पर इधर लिखोगे, ठीक है। इस तरीके से ही प्रेजेंट करना है, ये मैंने आपको पहले ही बोल दिया था। तो ऑपरेटिंग पार्ट कहां से शुरू होता है सर? सेल्स से शुरू होता है। माइनस क्या होता है? वेरिएबल कॉस्ट। क्या मिलेगा? कंट्रीब्यूशन। माइनस क्या है? फिक्स्ड कॉस्ट। क्या मिलेगा? ईबीआईटी। व्हाट इज ईबीआईटी का long form? Earning before interest and tax. What is the meaning? Operating profit है सर, वो प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशन से, क्योंकि अब तक हमने सिर्फ ऑपरेशन के ही खर्चे लिस्ट किए। तो गाइज ऐसे केस में ये जो फॉर्मेट की बात कर रहा हूं, ये तो सेम मार्जिनल कॉस्टिंग का फॉर्मेट हो गया आपका। कॉस्टिंग में आपने मार्जिनल कॉस्टिंग पढ़ा है, उसमें आप सेम तो फॉर्मेट यूज करते हो। Sales minus variable cost gives you contribution, contribution minus fixed cost gives you profit. Here we are calling it as operating profit. बिल्कुल सही जवाब। तो यहां तक का पार्ट आपको एकदम अच्छे से समझा है। यस, तो what is the meaning of 1.667 का डीओएल? 1.667 का DOL indicates every 1% change in sales will change your EBIT means profit by 1.66%. Very simple. Okay, तो चलिए ये आ गया आपका ऑपरेटिंग लेवरेज वाला पार्ट। अब जाते हैं फाइनेंशियल पार्ट पर। तो इस पेज के बाद आप लिखोगे फाइनेंशियल लेवरेज और it is called as DFL. तो जैसे ऑपरेटिंग पार्ट हमने पढ़ा था वैसे फाइनेंशियल पार्ट हमें पढ़ना पड़ेगा। And what is financial leverage? What is financial part? What is financial leverage? Everyone please focus what we are saying here. Financial leverage DFL क्या होता है? तो फाइनेंशियल पार्ट वहीं से शुरू होता है जहां ऑपरेटिंग एंड हुआ था। ऑपरेटिंग कहां एंड हुआ था बेटा? ऑपरेटिंग एंड हुआ था सर डी डीओएल कहां एंड हुआ था सर? ईबीआईटी सर। यस, और वहीं से शुरू होगा आपका फाइनेंशियल पार्ट। तो आपका फाइनेंशियल पार्ट की शुरुआत होगी ईबीआईटी, माइनस करेंगे हम ऑब्वियसली इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट क्यों माइनस होता है? Because it is tax deductible item. तो पहले कंपल्सरीली माइनस करना पड़ेगा ईबीआईटी में से आई इंटरेस्ट, आई चला गया तो ईबीटी बचा, अर्निंग बिफोर टैक्स। अब इस पर भर दो टैक्स। अब आएगा आपका सर ईबीटी में से टी चला गया, ईबी बचा सर, अर्निंग बिफोर टैक्स बोलते हैं उसे रे। अर्निंग बिफोर टैक्स में से टैक्स चला गया तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आता है, ईएटी। ठीक है, अगर हमारे पास क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर्स वगैरह नहीं दिया रहेगा तो हमें इस ईएटी को बुलाना होगा एनआई।
What I am assuming, I am assuming there are no preference shares. अगर ये प्रेफरेंस शेयर नाम की चीज नहीं है तो पूरा का पूरा अर्निंग आफ्टर टैक्स बिलोंग करेगा इक्विटी शेयर होल्डर्स वालों को, तो उसको मैं बुलाता हूं net income. The income which belongs to equity shareholders is called as net income. Remember, the income which belongs to equity shareholders means after paying to all is called as net income. याद रखना, ठीक है। तो ये आ गया नेट इनकम और इससे मिला मुझे earning per share. Earning per share का फॉर्मूला है NI divided by number of equity shares, NI divided by number of equity shares. तो ये हो गया आपका पूरा का पूरा financial part. Sir we can use PBT PAT, 100% yes, आप पीबीटी पीएटी यूज कर सकते हो। See, earning before tax, profit before tax, PBIT earning before interest and tax, profit before interest and tax, सब कुछ सेम है। तो आप उसे अर्निंग बुलाओ या प्रॉफिट बुलाओ, डजेंट मैटर, ठीक है। तो अब इस केस में आप क्या करना चाहते हो सर? इस केस में ना बेटा हम ईबीआईटी को बढ़ाएंगे वन पॉइंट लेट से नहीं सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन से, और हम देखना चाहेंगे कि ईपीएस में कितना बढ़ोतरी है। ईपीएस में उससे ज्यादा अगर चेंज आता है तो बेनिफिट है। आएगा क्या सर? यस, देखते देखते आता है या नहीं आता है। हम एक काम करते हैं, सिंप्लिसिटी पर्पस के लिए वही सेम यूज करते हैं जो हम लोग यूज कर रहे थे। मतलब क्या सर? वही एग्जांपल जो हम लोग पहले यूज कर रहे थे, ये वाला एग्जांपल। तो ईबीआईटी कितना लेंगे? वन लाख फिफ्टी, वन लाख सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, और वहीं से शुरू हो जाएंगे आगे। तो परसेंटेज चेंज 16.67% रहेगा आपका ईबीआईटी का। तो यहां पर इसी को बना देते हैं एग्जाम्पल ऑफ डीएफएल। यहां पर I am writing case 1, case 2। EBIT कितना लेंगे? सेम लो बेटा, one lakh fifty, one lakh seventy five, one lakh fifty, one lakh seventy five, same to same ले लिया आपने, ठीक है सर। माइनस करेंगे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट अगर दिया रहेगा सपोज आपको 80,000, तो यहां पर हम ले लेंगे 80,000 और यहां पर भी इंटरेस्ट है 80,000। सर 80,000 सेम क्यों रखा सर? अरे वो इंटरेस्ट है वो डेट पे दिया जाता है। आप डेट मतलब लोन कितना ले रहे हो उसका और ईबीआईटी का कोई संबंध नहीं है। हमने ईबीआईटी को इंक्रीज किया है, लोन क्यों इंक्रीज होगा? लोन तो जितना था उतना ही रहेगा, उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट भी वो सेम रहेगा, मल्टीप्लाई कर जो इंटरेस्ट आने वाला है वो तो आपका उतना ही आने वाला है। तो ईबीआईटी में से इंटरेस्ट माइनस कर दिया तो ईबीटी मिलेगा आपको, जिसको आप पीबीटी भी बोल सकते हो। आपका वन लाख फिफ्टी में से एटी चला गया तो सेवेंटी बचा।
70,000, और यहां पर 175 में से अगर आपका 80 चला गया तो 95,000 बच गया। यस सर, 95,000। एंड फिर इस पर हम भरेंगे टैक्स 30% सपोज, तो 70,000 इंटू 30% 21,000 का टैक्स आएगा। लेस इज इक्वल टू कर लो, 49,000 का आपका ईएटी आ गया, डिवाइडेड बाय अगर मैं 10,000 करूंगा, 49,000 डिवाइडेड बाय 10,000 अगर मैं करूंगा तो 4.90 का मेरा अर्निंग पर शेयर आएगा। फोर रुपी नाइनटी पैसे मेरा आ जाएगा अर्निंग पर शेयर। क्या बात है, समझ में आ रहा है कि नहीं सबको? Everyone very good, very good, जबरदस्त। तो ये आपका फाइनेंशियल पार्ट हो गया, फोर रुपी नाइनटी पैसे का आपका अर्निंग पर शेयर आ गया। अब आप उस दूसरी तरफ जाइए, वहां पर देखिए आपका ईबीटी कितना है, 95,000 है सर। सो 95 पर ले लीजिएगा 30% टैक्स, और ये आ गया twenty one, twenty eight thousand five hundred, less is equal to कर दीजिएगा 66,500 जो है ये आपका ईएटी और एनआई आ गया। इस ईएटी और एनआई को divided by 10,000 number of shares अगर मैं करूं तो ऑब्वियसली आपका आंसर 6.65 आएगा। यस सर, 6.65 आया। अब जरा इसको कंपेयर करेंगे, यस इसको कंपेयर करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा बताइए। 6.65 माइनस 4.9, 1.75 का डिफरेंस है, तो percentage change in EPS is equal to 6.65 minus 4.9 divided by 4.9 into 100, change divided by base into 100 अगर मैं करूं तो मेरा आंसर आता है 35.71%। 35.71% मेरा आंसर आता है। जबकि इधर का चेंज कितना था, 16.67% था सर। तो आपने मेहनत कितनी की, 16.67 की, उसके वजह से रिजल्ट कितना आया, 35.71 आया सर। तो कितना रिजल्ट आ रहा है, ऑलमोस्ट डबल रिजल्ट आ रहा है। जितना मेहनत कर रहे हो उससे डबल के ऊपर का इफेक्ट आ रहा है, ये बोल सकते हैं हम लोग। तो हमारा एग्जैक्ट आंसर कितना आएगा डीएफएल का, तो हम बोलेंगे देयरफॉर डीएफएल का फॉर्मूला क्या बनना चाहिए, percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. Percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. So your formula will be percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. So this will be 35.71 divided by 16.67. 35.71 divided by 16.67. Your answer is 2.14 times. 2.14 times. ये आपका आंसर आ रहा है। यस, 2.14 टाइम्स आपका डीएफएल आ रहा है। सर फॉर्मूला ऐसा क्यों बना सर? हम फ्रीली चेंज कर रहे थे इधर, इधर ऑपरेटिंग पार्ट नहीं, फाइनेंशियल पार्ट में हम फ्रीली चेंज कर रहे थे ईबीआईटी को, उसकी वजह से डिपेंडेंटली चेंज हुआ ईपीएस। जबकि ऑपरेटिंग पार्ट में क्या हुआ था याद है आपको? आप फ्रीली चेंज कर रहे थे सेल्स, जिसकी वजह से डिपेंडेंटली चेंज हो रहा था ईबीआईटी। तो आपका फॉर्मूला क्या बना? Percentage change in EBIT upon percentage change in sales. वैसे ही सेम यहां का फॉर्मूला क्या बनना चाहिए? Percentage change in EPS upon percentage change in EBIT, क्योंकि आप इसको डिपेंडेंट वेरिएबल मानिए और वो इंडिपेंडेंट है, तो आप डिपेंडेंट में कितना चेंज हो रहा है ड्यू टू इंडिपेंडेंट चेंज वो देख रहे हो। तो आप फ्रीली चेंज कर रहे हो ईबीआईटी को, डिपेंडेंटली ईपीएस में कितना चेंज हो रहा है आप वो देख रहे हो। यस, तो आपका आंसर आया DFL is equal to percentage change in EBIT upon EPS upon percentage change in EBIT, जिसका आंसर है 2.14 टाइम्स। चलिए अब ऐसा क्यों हुआ, आखिर ऐसा क्यों हुआ? It is all happening because of this cost interest. आप देख सकते हो 80,000, 80,000 फिक्स कॉस्ट है ये, फाइनेंस का फिक्स कॉस्ट है ये, जिसको हम फाइनेंस के फिक्स कॉस्ट को इंटरेस्ट बोलते हैं। और ये सब उसकी वजह से हुआ है क्योंकि जब आप वॉल्यूम बढ़ाते प्रॉफिट का तो प्रॉफिट जरूर बढ़ा बट इंटरेस्ट नहीं बढ़ा, तो उसकी वजह से रिजल्टेंट ये नीचे के चेंजेस ज्यादा हुए और फाइनल आंसर ज्यादा आया। तो ऑब्वियसली आपको यहां पर बेनिफिट मिला बिकॉज ऑफ इंटरेस्ट। तो अगर इंटरेस्ट की वजह से ये सब हो रहा है तो इंटरेस्ट का इंपैक्ट मेजर कर लो, इंटरेस्ट के पहले डिवाइडेड बाय इंटरेस्ट के बाद। इंटरेस्ट के पहले ईबीआईटी दिख रहा है, इंटरेस्ट के बाद ईबीटी दिख रहा है, तो फॉर्मूला बनना चाहिए EBIT by EBT. EBIT by EBT formula बनना चाहिए आपका 1,50,000 डिवाइडेड बाय 70,000। तो आपका फॉर्मूला रहेगा DFL is equal to interest के पहले ईबीआईटी, इंटरेस्ट के बाद ईबीटी, और सिंगुलर डेटा के लिए एप्लीकेबल है इसलिए पहला ही डेटा लेना पड़ेगा आपको 1,50,000 बाय 70, 1,50,000 डिवाइडेड बाय 70,000 अगर मैं करूं तो मेरा आंसर 2.14 टाइम्स ही आना चाहिए। चेक कर लो, चेक कर लो आता है क्या, one lakh fifty divided by seventy thousand, two point one four times, बिल्कुल सही है, सेम टू सेम आंसर आया है आपका, two point one four times DFL. तो डीएफएल के हमारे दो फॉर्मुलेज। सेकंड फॉर्मूला कब यूज होता है सर? सिंगुलर सिंगुलर डेटा में, मतलब दोनों जगह आपको लेवरेज पूछा है तो आप ये फॉर्मूला यूज कर लोगे। तो सेकंड केस में सर ये सेम आता नहीं है क्या सर? 2.14 नहीं आएगा, देख लो एक बार, one lakh seventy five divide by ninety five करके देखो, one seventy five divided by ninety five अगर मैं करूं तो 1.84 टाइम्स आ रहा है मेरा आंसर, 1.84 टाइम्स आ रहा है, जबकि यहाँ पे आंसर तो 2.14 था। इसका मतलब ये जो डेटा, ये जो आंसर मैच होता है ये सिर्फ फर्स्ट डेटा में मैच होता है। यस, तो बिटवीन टू केस अगर आपको लेवरेज पूछा तो परसेंटेज चेंज, और अगर आपको एक पर्टिकुलर डेटा पर लेवरेज पूछा तो फिर उस केस में आपको नीचे वाला फॉर्मूला EBIT बाय EBT करना पड़ेगा। यस, बिल्कुल सही जवाब, एक नंबर। तो हम लोगों ने फाइनेंशियल पार्ट देखा भी, फाइनेंशियल पार्ट देखा हमने, और फाइनेंशियल पार्ट के भी दो फॉर्मूले है, percentage change in EPS divide by percentage change in EBIT, या तो इंटरेस्ट के पहले डिवाइड बाय इंटरेस्ट के बाद। तो दोनों फॉर्मूले जो है हमारे मेन, मेन पेज पर आकर लिख लेते हैं। और आज ये सभी फॉर्मूले आप क्या करोगे, आपके फॉर्मूला बुक में अपडेट करोगे विदाउट फेल। आपको अगर पास होना है और आपको मुझ पे यकीन है कि सर भाई ये इंसान जो है ना ये पास करा सकता है, तो मैं जो बोल रहा हूँ वो करना है आपको। आपको एवरी डे सोने से पहले फॉर्मूला बुक अपडेट करना है, मतलब करना है। You don't have any other choice. Okay, आप देखिए यकीनन आपके आसमान छूने वाले मार्क्स मिल जाएंगे आपको, आप सोच नहीं सकते इतने ज्यादा मार्क्स मिलेंगे, बस बोल रहा हूं उतनी चीजें करते जाइए, ठीक है। तो चलिए मेन पेज पे आइए और यहां पर taking advantage of finance of business बोला है, taking advantage of finance of business बोला है। तो फाइनेंस ऑफ बिजनेस क्या होता है? फाइनेंस ऑफ बिजनेस मतलब डेट, इक्विटी, प्रेफरेंस वगैरह। प्रेफरेंस को तो हमने लाया ही नहीं अभी तक। डेट और इक्विटी में हम किसका एडवांटेज ले रहे थे सर? हम तो इंटरेस्ट का एडवांटेज ले रहे थे। इंटरेस्ट मतलब क्या है? डेट है। So taking advantage of finance of business that is interest cost. इसका मतलब ही हम डेट का एडवांटेज ले रहे हैं, इंटरेस्ट कॉस्ट मतलब ही हम डेट का एडवांटेज ले रहे हैं, ठीक है। इसका फॉर्मूला रहेगा DFL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. DFL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. ये आपका फॉर्मूला बन गया DFL का पहला फॉर्मूला, ठीक है। DFL का फर्स्ट फॉर्मूला है ये। DFL का सेकंड फॉर्मूला क्या रहेगा, जो सिंगुलर डेटा के लिए एप्लीकेबल रहेगा, वो इंटरेस्ट के पहले डिवाइडेड बाय इंटरेस्ट के बाद था। सो इंटरेस्ट के पहले आता है EBIT इंटरेस्ट के बाद आता है EBT. Your formula becomes EBIT by EBT, EBIT by EBT. Yes, so ये आपके डीएफएल के दोनों फॉर्मूलेज रेडी, दोनों फॉर्मूलेज रेडी हो चुके हैं डीएफएल के। अब बात करेंगे कंबाइंड लेवरेज की और खेल खत्म। हम बात करेंगे कंबाइंड लेवरेज की और खेल खत्म। कंबाइंड लेवरेज भी अलग होता है क्या सर? अरे इन दोनों को कंबाइन कर ले, उसी को कंबाइन बोलते हैं। मतलब sir start point will be sales और एंड पॉइंट डायरेक्टली ईपीएस। मतलब सेल्स बढ़ाना है दस परसेंट से, जैसे कि इधर बढ़ाया आपने दस परसेंट से सेल्स। अब इधर क्या हो रहा है मत देख, डायरेक्टली ईपीएस में क्या हो रहा है वो देख। ईपीएस बढ़ा है three point thirty five point seven one, sales बढ़ाया दस परसेंट से, ईपीएस बढ़ा thirty five point seven one, इसका मतलब आपका आंसर है three point five seven one times, three point five seven one times का इंपैक्ट हो रहा है यहां पर। सेल्स बढ़ाने के बाद ईपीएस कितना टाइम्स चेंज होता है उसी को बोलते हैं DCL, degree of combined leverage. और डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज में क्या होगा, डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज में क्या होगा, तो सेल्स माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट मिलेगा कंट्रीब्यूशन, माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट मिलेगा ईबीआईटी। मत रुकिए, आगे बढ़िए। माइनस करेंगे इंटरेस्ट मिलेगा ईबीटी, माइनस किए करेंगे टैक्स मिलेगा ईएटी, बुला लो इसको एनआई, और NI divide by number of shares कर कर ईपीएस। दस स्टेप आएंगे सेल्स से लेके ईपीएस तक। अब सेल्स को आप फ्रीली चेंज कर रहे हो दस परसेंट से, नजर आ रहा है इधर दस परसेंट से दस लाख का सेल ग्यारह लाख किया, यस सर। और डिपेंडेंटली डायरेक्टली आपका ईपीएस फोर पॉइंट नाइन का सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव हो गया, परसेंटेज चेंज थर्टी फाइव पॉइंट सेवन one है। तो आपका दस परसेंट चेंज इन सेल्स की वजह से डिपेंडेंटली ईपीएस thirty five point seven one percent change हुआ है, तो आपका every one percent change in sales के लिए three point five seven one percent change हो रहा है। यस, और इसी को बोलते हैं कंबाइंड लेवरेज। यहां पर हम एडवांटेज सिर्फ फिक्स कॉस्ट ऑफ फाइनेंस का नहीं लेते, फिक्स कॉस्ट ऑफ इंटरेस्ट का, आपका ऑपरेटिंग का नहीं लेते, but fix cost of finance भी लेते हैं, मतलब interest. Here we are taking advantage of ऊपर का आपका हाईलाइटेड पोर्शन फिक्स कॉस्ट और नीचे का आपका हाईलाइटेड पोर्शन इंटरेस्ट। तो दोनों के पहले डिवाइडेड बाय दोनों के बाद का फॉर्मूला बनना चाहिए आपका। तो आपका फॉर्मूला बनेगा, दोनों के पहले मुझे नजर आ रहा है कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट के ऊपर भी कंट्रीब्यूशन है, और नीचे आपका इंटरेस्ट है, उसके नीचे मुझे नजर आ रहा है ईबीटी। तो फॉर्मूला बनेगा contribution by EBT, contribution by EBT. तो चलिए देखते हैं दोस्तों इसके फॉर्मूले कैसे बनेंगे। डायरेक्टली हम मेन पेज पे आएंगे और यहां लिखेंगे कंबाइंड लेवरेज के नीचे DCL, what is DCL sir? Degree of combined leverage. और DTL, what is DTL sir? Degree of total leverage. तो आपके लेवरेज कितने हो, क्या नाम हो गए? Degree of combined leverage, degree of total leverage. Okay, यहां पर हम बोलेंगे taking advantage of operations of business, that is fixed cost, and finance of business, that is interest cost. तो हम किसका एडवांटेज ले रहे हैं यहां पर? हम ले रहे हैं सर एडवांटेज फिक्स कॉस्ट का भी और इंटरेस्ट का भी। यहां पर हम सिर्फ फिक्स कॉस्ट का एडवांटेज ले रहे थे, ये डीओएल था। यहां पे हम इंटरेस्ट कॉस्ट का एडवांटेज ले रहे थे, ये डीएफएल था। यहां पे हम फिक्स कॉस्ट का भी एडवांटेज लेंगे, इंटरेस्ट का भी लेंगे, इसलिए हम इसको बुला रहे हैं कंबाइंड या टोटल लेवरेज। यस फ्रेंड्स, तो ये आ गया आपका कंबाइंड वाला पार्ट। और कंबाइंड वाले पार्ट में हम डायरेक्टली देखेंगे सेल्स को चेंज करने के बाद ईपीएस कितना परसेंट चेंज हुआ। तो हमारा फॉर्मूला बनेगा DCL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in sales. तो percentage change in EPS divided by percentage change in sales, ये आपका पहला फॉर्मूला हो गया डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज का। सेकेंड फॉर्मूला क्या होगा? डायरेक्टली इस फिक्स कॉस्ट के ऊपर मुझे कंट्रीब्यूशन नजर आ रहा है, उस नीचे के इंटरेस्ट के नीचे मुझे ईबीटी नजर आ रहा है। मेरा फॉर्मूला बनेगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी, दोनों के पहले डिवाइड बाय दोनों के बाद। So DCL is equal to contribution by EBT. DCL is equal to contribution by EBT is your formula. Yes, और तीसरा फॉर्मूला भी आ सकता है, क्योंकि अब ये दोनों से निकल रहा है leverage operating as well as financial से, तो ऑब्वियसली डीसीएल का तीसरा फॉर्मूला इन दोनों को यूज कर कर आएगा, DOL into DFL, DOL into DFL. My dear friends please focus, ध्यान से सुनो, अच्छे से सुनो। डीओएल क्या था? Degree of operating leverage sir. चलो एक काम करते हैं, डीओएल का ये फॉर्मूला कॉपी कर लो, सपोज ये फॉर्मूला इधर रखते, ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला है ना ये, कॉपी पेस्ट, ठीक है, ये ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला। ऐसी सेम यहाँ का फॉर्मूला है आपका फाइनेंशियल का, ये इधर रख देते हैं। इन दोनों के बीच साइन कौन सा है, मल्टीप्लिकेशन है सर। ये ऑपरेटिंग का फॉर्मूला हो गया सर और ये फाइनेंशियल का फॉर्मूला हो गया, तो दोनों के फॉर्मूले आपने बाजू बाजू में रखकर इनटू साइन रख दिया। अब आपको क्या नजर आ रहा है, EBIT, EBIT will get cancelled and your formula will be contribution by EBT. देख लो, देख लो, everything is logical, nothing is magical. My dear friends, I promised you everything will go logical. तो देखो everything is logically going. अच्छा चलो दूसरा फॉर्मूला पुट अप करके देखते हैं, ठीक है। तो आपका सेकंड वाला फॉर्मूला था परसेंटेज चेंज वाला, और यहां पर भी परसेंटेज चेंज वाला। तो ये परसेंटेज चेंज परसेंटेज चेंज वाला एक डीओएल का फॉर्मूला था और एक डीएफएल का था, दोनों के बीच मल्टीप्लिकेशन साइन रख दिया। और अब आपको क्या नजर आ रहा है, अब आपको कुछ नजर आ रहा है क्या? यस सर, यहां पर भी एक चीज हो रही है, जैसे इधर एक चीज मैजिकल हुई थी, ये कैंसिल और ये कैंसिल हुआ था, वैसे यहां पर भी ये कैंसिल और ये कैंसिल हो जाएगा। और ऑब्वियस सी बात है, आपको जो पहले फॉर्मूला मिला था वही होगा, percentage change in EPS by percentage change in sales. देखो ईपीएस इधर न्यूमरेटर बचा और उधर डिनोमिनेटर सेल्स बचा। Yes, so this is combined leverage, total leverage का formula. Everyone, I hope you are comfortably understanding क्या किया हमने अभी। हमने लेवरेज के कितने फॉर्मूले डिस्कस किए, दो ऑपरेटिंग के, दो फाइनेंशियल के और तीन कंबाइंड के, मतलब टोटल सात फॉर्मूले हमने डिस्कस कर लिए। ये सातों फॉर्मूले आपको फॉर्मूला बुक में अपडेट करने हैं, चैप्टर नंबर टू वाले, मत भूलिएगा, चैप्टर नंबर टू वाले ये सभी फॉर्मूले जो है आपको फॉर्मूला बुक में अपडेट करने हैं। और इसी के साथ हम लोग अबंडेंट प्रैक्टिस कर कर सॉल्यूशंस वगैरह सब सॉल्व करने वाले हैं, nothing to worry at all. तो आपका फटाफट फटाफट मैं एक बार रिवीजन करा देता हूं। आपका ऑपरेटिंग पार्ट का फॉर्मूला है percentage change in EBIT by percentage change in sales. आपका सेकंड फॉर्मूला आता है डीओएल का, आप फिक्स कॉस्ट के ऊपर था कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट के नीचे था EBIT, formula will be contribution by EBIT. Financial leverage जो था उसमें आप percentage change in EPS by percentage change in EBIT करते हो, क्योंकि वो ईबीआईटी से शुरू होकर ईपीएस पेंड होता है। ओके, और अगर आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन हो रहा है सर न्यूमरेटर में परसेंटेज चेंज में क्या ऊपर आना चाहिए क्या नीचे आना चाहिए, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है सर, याद रखिए जब भी आप लेटेस्ट से ऑपरेटिंग पार्ट सेल्स को बढ़ाओगे दस परसेंट से ईबीआईटी ज्यादा बढ़ेगा, तो जो ज्यादा रहेगा ना वो न्यूमरेटर में लेना है, जो कम रहेगा वो डिनोमिनेटर में लेना है। इसका मतलब ही आपके लेवरेजेस या तो वन या वन से ज्यादा होंगे। लेवरेजेस कभी भी वन या वन से ज्यादा होंगे, उसके मैथमेटिकल प्रूफ मैं आपको कल के लेक्चर में दे दूंगा, nothing to worry. Yes, okay. And इसीलिए हर वक्त बड़ा वाला नंबर ऊपर आएगा, इसलिए percentage change in EBIT by percentage change in sales. Financial की हद तक परसेंटेज चेंज इन ईपीएस ज्यादा होता है, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कम होता है, इसलिए यहां का फॉर्मूला बनेगा percentage change in EPS by percentage change in EBIT. तीसरी बात, ये जो फाइनेंशियल पार्ट है ऐसा क्यों हो रहा है? ये सब इंटरेस्ट की वजह से हो रहा है। ये सब किसकी वजह से हो रहा है? इंटरेस्ट की वजह से हो रहा है। तो इंटरेस्ट के पहले और इंटरेस्ट के बाद को कंपेयर करना है आपको। इंटरेस्ट के पहले क्या है? ईबीआईटी। इंटरेस्ट के बाद क्या है? EBT. Formula will be EBIT by EBT. समझे क्या? EBIT by EBT formula will be this for financial leverage. And combined leverage की बात करूं तो सीधा सीधा start point will be sales, end point will be EPS, percentage change in EPS by percentage change in sales, क्योंकि ईपीएस का चेंज ज्यादा होगा और सेल्स का चेंज कम होगा। ये सब क्यों हुआ? बिकॉज ऑफ टू आइटम्स, एक इंटरेस्ट और एक फिक्स कॉस्ट। इंटरेस्ट और फिक्स कॉस्ट में फिक्स कॉस्ट ऊपर होता है, फिक्स कॉस्ट के ऊपर है कंट्रीब्यूशन, नीचे है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के नीचे EBT. Formula will be contribution by EBT. Yes. और तीसरा formula DOL into DFL will give you DCL. Everyone. तो सात फॉर्मूले हमने कवर किए लेवरेजेस के, सभी सात फॉर्मूले जो है वो एकदम जबरदस्त तरीके से हमने बताया। यस, मृणाल क्या बोल रही है? सर वो आपने सेकंड फॉर्मूला बताया वो कहाँ यूज करना है, मतलब सिंगुलर केस वो बता दो एक बार। सिंगुलर केस मतलब अगर मैं मुझे ऐसा लेट से नंबर वाइज ये डेटा दिया है, ये डेटा अलग दिया है, नंबर वाइज ये डेटा अलग दिया है, और दोनों जगह डीओएल निकालने बोला, compute DOL in first case and second case, तो मुझे फिर सिंगुलर डेटा वाला सेकंड वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। दैट इज नथिंग बट ये वाला contribution by EBT, EBIT, contribution by EBIT. जैसे यहां पर भी आपको दो डेटा दिए और दोनों लेवल पर आपको डीएफएल निकालने बोला, इधर भी डीएफएल निकालो, इधर भी डीएफएल निकालो, तो सिंगुलर सिंगुलर डेटा बन गया, दो बार डीएफएल निकलेगा। Formula will be EBIT by EBT. Yes, तो ओवरऑल लॉजिक्स वगैरह सब कुछ क्लियर है, हमने जितने फॉर्मुलेज पढ़े सब कुछ क्लियर है। Based on that what you are suppose to do is, आपके पास सॉफ्ट कॉपी ऑफ नोट्स तो आ ही गया है, लेवरेज की बुक आपके पास रेडी है। इस बुक में आपको नीचे क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे और इस क्वेश्चन आंसर्स में आपको पेज नंबर 19 पर क्वेश्चन नंबर 4 नजर आ रहा है। ये क्वेश्चन नंबर 4 आपका होमवर्क है।
क्वेश्चन नंबर फोर जो है ये आपका होमवर्क रहेगा। कंपेयर करना हो तो फॉर्मूला नंबर वन, यस, दोनों के बीच का लेवरेज पूछा, दो केसेस के बीच का लेवरेज पूछा तो परसेंटेज चेंज। आपको क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते वक्त मृणाल पूरा आइडिया आ जाएगा, don't worry, complete idea you will get, nothing to worry at all. ठीक है, तो भाई यहाँ पर आपका फोर्थ जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन में आपको ऑपरेटिंग लेवरेज निकालने बोला है, फाइनेंशियल बोला है और कंबाइंड बोला है। और यहाँ पर आपको डेटा जो दिया है ये सिंगुलर डेटा है, आपको ऑब्वियसली नॉर्मल वाला फॉर्मूला यूज करना होगा, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, यहाँ पर यूज करना होगा ईबीआईटी बाय ईबीटी, और यहाँ पर यूज करना है आपको डीएल इंटू डीएफएल या तो कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी। और ऊपर आपको सब कुछ डेटा यहाँ पर मेंशन्ड है। इस डेटा को डायरेक्टली यूज करना होता है। सर ये टेबल फिर से ड्रॉ करना होता है क्या? नहीं करना होता है। इस डेटा को डायरेक्टली यूज करना होता है। फॉर्मूला पुटअप करो, नंबर पुटअप करो, आंसर निकालो। ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है जो आपका होमवर्क के लिए रहेगा। ठीक है, फोर, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर आपका होमवर्क के लिए रहेगा। इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो हम लोग हमारे नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, और नेक्स्ट सेशन जो है वो कल नहीं होगा, कल आपका लेक्चर नहीं है, परसों रहेगा आपका लेक्चर। आपका कल लेक्चर नहीं होगा, रिमेंबर, आपका लेक्चर जो है वो परसों होगा, कल एक दिन छुट्टी है। क्यों है मत पूछिए, I hate the question, freedom है, मेरा फ्रीडम है, मेरी मर्जी है, छुट्टी हो सकती है भाई। मैंने आपको बोला था कि आपको संडे हॉलीडे मिलेगा, बीच में भी हॉलीडे मिलेगा। मुझे पूरा का पूरा थर्टी फर्स्ट जनवरी लास्ट डेट है इस बैच को कंप्लीट करने के लिए, बहुत अच्छे से शिद्दत से कंप्लीट होगा, दैट्स माय एश्योरेंस। ठीक है, तो बस कल छुट्टी है, हम लोग कब मिल रहे हैं? परसों के सेशन में मिल रहे हैं। Thank you very much guys, I hope आज का सेशन भी आप सबने एंजॉय किया है। जिन जिन लोगों को लेवरेज के बारे में डाउट है भाई, आज का सेशन लास्ट का एक घंटा जरूर देखना, आपको छह के छह, सात के सात फॉर्मूले समझ जाएँगे। ठीक है, thank you very much my dear friends, please like the video and share this video with your friends so that more and more people can join us in the journey of success. Thank you very much my dear friends. और एडमिशन नहीं लिया होगा तो तुरंत बुक कीजिए आपकी seat by contacting the V Smart Academy या तो आपके आसपास के सेंटर्स, और फटाफट फटाफट एडमिशन बुक कर लीजिएगा। ठीक है, thank you very much, bye bye, take care.